हेलो स्टूडेंट्स, मैं सिद्धार्थ शर्मा आपका IGNOU Study Center में स्वागत करता हूं। आपसे मैं आपको IGNOU में BCA 2nd Sem में MCS 12 के यूनिट्स को बेसिक से एडवांस तक टॉपिक्स को बताऊंगा, वो भी बहुत ही आसान भाषा में, हिंदी इंग्लिश दोनों में, और इसकी पीडीएफ भी आपको दे दूंगा। इस वीडियो में जो टॉपिक हैं उनका टाइमिंग डिस्क्रिप्शन में वीडियो चैप्टर्स के रूप में है, उन पर क्लिक करके आप इस वीडियो में अपने टॉपिक के टाइमिंग पर जा सकते हैं और वीडियो के टाइमिंग पर जा करके आप अपने टॉपिक के बारे में पढ़ सकते हैं। लेकिन इसमें Vonn Neumann Architecture बिल्कुल भी मिस ना करना। अगर आप इसका कोई भी टॉपिक मिस करेंगे तो आगे के टॉपिक समझ नहीं आ सकेंगे, क्योंकि मैंने कंप्यूटर के हर एक बेसिक वर्ड का मतलब इस टॉपिक में बताया है, जो आपको हमेशा ध्यान रखना है। अब स्टडी Start करते हैं with IGNOU Study Centre. Unit 1, The Basic Computer. सबसे पहले इसका Structure देख लेते हैं कि हमें इसमें क्या-क्या पढ़ना है। सबसे पहले Introduction है, उसके बाद में फिर Objectives यानी यूनिट के उद्देश्य, उसके बाद the Vonn Neumann Architecture, फिर Instruction Execution and Example. एक Example के द्वारा देखेंगे कि इंस्ट्रक्शंस का एग्जीक्यूशन कैसे होता है, और Instruction Cycle के बारे में देखेंगे कि इंस्ट्रक्शन बार-बार रिपीटली कैसे एग्जीक्यूट होता है। इसमें दो टॉपिक हैं, Interrupts और Interrupts एंड Instruction Cycle. ये दो टॉपिक हमको पढ़ने हैं। इसमें हम जानेंगे Interrupts क्या होते हैं, उनका कार्य क्या होता है, Interrupts के बारे में सारी जानकारी। उसके बाद में फिर है कंप्यूटर then and now. इसमें हमको कंप्यूटर जनरेशन के बारे में पढ़ना है, यानी कंप्यूटर की हिस्ट्री के बारे में पढ़ना है। कंप्यूटर को बनाने में कितनी पीढ़ियाँ लगी और हर एक पीढ़ी में क्या-क्या डेवलप हुआ कंप्यूटर के लिए और कि, कितना कितना बदलाव हुआ, ये सब चीज़ें हम देखेंगे कंप्यूटर जनरेशन्स में। इसमें पांच टॉपिक हैं। The beginning यानी शुरुआती जो कंप्यूटर था उसके बारे में, फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर यानी पहली पीढ़ी के computer, second generation computer, third generation and later generation यानी थर्ड जनरेशन के बाद जितनी भी जनरेशन है, जो फोर्थ जनरेशन फिफ्थ जनरेशन जो अब चल रही है, फिफ्थ जनरेशन अब चल रही है और फोर्थ जनरेशन इससे पहले थी, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। और उसके बाद में इस पूरे यूनिट का सारांश पढ़ेंगे। और ये सब बेसिक से एडवांस तक आपको इस एक वीडियो में ही सब बताऊंगा। बस आपको ये यूनिट पूरा लास्ट तक देखते रहना है और आप ये यूनिट और इसके टॉपिक्स बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। और इसमें शामिल छोटी से छोटी बातों को भी आपको बताऊंगा, जिससे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम भी क्रैक कर पाएँ। इसमें आप सबसे पहले Introduction से पढ़ना Start करते हैं। In this unit you will be introduced to one of the important computer system structures The Vonn Neumann architecture. In addition you will be introduced to the concept of a simple model of instruction execution. इस इकाई में आपको एक महत्वपूर्ण कंप्यूटर सिस्टम संरचना से परिचित कराया जाएगा, Von Neumann architecture. In addition you will be introduced to the concept of a simple model instruction execution. इसके अलावा आपको निर्देश निष्पादन के एक सरल मॉडल की अवधारणा से परिचित कराया जाएगा। We will discuss about the main development during the various periods of computer history. हमने कंप्यूटर के इतिहास के विभिन्न पीरियड्स मीन्स समय कालों के दौरान मुख्य विकासों के बारे में भी चर्चा की है और अब भी करेंगे क्योंकि हमको अब इसका एडवांस पढ़ना है। Finally we discuss about the basic components of microprocessor and their uses. अंततः हम माइक्रो प्रोसेसरों के बुनियादी घटकों और उनके उपयोगों के बारे में चर्चा करेंगे। इसमें माइक्रो प्रोसेसर के बारे में देखेंगे कि माइक्रो प्रोसेसर क्या होते हैं और भी इनके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे टॉपिक हैं, उनको भी देखेंगे। आपको एकदम बेसिक से बेसिक बताएंगे इसमें। उसके बाद में फिर आपको यूनिट टू में इसी चैप्टर के बेस पर आपको सारी चीज़ें उसमें समझनी पड़ेंगी थोड़ा, फिर आप इसके आगे के यूनिट्स को आसानी से समझ पाएंगे। अब इस यूनिट के Objectives, उद्देश्य देख लेते हैं कि इस यूनिट को सीखने के उद्देश्य क्या हैं। After going through this unit you will be able to, इस यूनिट को समझने के बाद आप डिफाइन कर पाएंगे the logical structure of the computer, define the instruction cycle, define the concept और interrupt, discuss the basic features of computers and define the various component of modern computer and their uses. मतलब कंप्यूटर की तार्किक संरचना को परिभाषित करना, निर्देश चक्र को परिभाषित करना, अवधारणा या इंटरप्ट को परिभाषित करना, कंप्यूटर के बुनियादी भविष्य पर चर्चा करना और आधुनिक कंप्यूटर के विभिन्न घटकों और उनके उपयोग को परिभाषित करने में सक्षम हो पाएंगे आप। अब हम Vonn Neumann Architecture के बारे में पढ़ेंगे कि Vonn Neumann Architecture क्या होता है और ये क्यों बनाया गया और इसकी कंप्यूटर के क्षेत्र में क्या भूमिका है और कंप्यूटर इसके बेस पर कैसे काम करता है। The Von Neumann architecture was the first major proposed structure for a general purpose computer. Von Neumann architecture एक सामान्य प्रयोजन के कंप्यूटर के लिए पहली प्रमुख प्रस्तावित संरचना थी। कंप्यूटर के बारे में डिस्कस भी करने जा रहे हैं और कंप्यूटर के बारे में पढ़ेंगे भी, तो उससे पहले एक बार कंप्यूटर के बारे में भी देख लेते हैं कि कंप्यूटर क्या होता है। Computer is defined in the Oxford dictionary as, Oxford dictionary के अनुसार कंप्यूटर ऐसे डिफाइन किया जाता है, an automatic electronic apparatus for making calculation और controlling operation that are expressible in numerical और लॉजिकल टर्म्स। मतलब गणना करने या संचालन को नियंत्रित करने के लिए एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जो संख्यात्मक या तार्किक शब्दों में व्यक्त किया जा सकता है। परिभाषा स्पष्ट रूप से कंप्यूटर को इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के रूप में वर्गीकृत करती है। हालांकि पहले कंप्यूटर यांत्रिक और इलेक्ट्रोमैकेनिकल उपकरण थे। इसमें इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स नाम से वर्ड यूज़ हुआ है। इसके बारे में देख लेते हैं कि ये क्या होता है।
Electronic components are used for creating basic logic circuits that are used to perform calculations. Electronic घटकों का उपयोग बुनियादी लॉजिक सर्किट बनाने के लिए किया जाता है, जिनका उपयोग गणना करने के लिए किया जाता है। यानी बुनियादी सर्किट जो गणना के लिए प्रयोग किए जाते हैं उनको बनाने के लिए इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स का यूज़ किया जाता है। पूरे BCA के सिलेबस में आप प्रोग्राम नाम तो बहुत सुनेंगे, लेकिन अब इसकी परिभाषा और इसके बारे में भी देख लेते हैं, जिससे आप कॉन्सेप्ट पर पूरी तरह से ध्यान दे पाओ, आपके पास सारी जानकारियाँ हों जिससे आप कॉन्सेप्ट समझ पाओ। क्योंकि जब तक छोटी-छोटी बातें हमको पता नहीं होंगी तब तक बड़े-बड़े कॉन्सेप्ट्स को कैसे समझ पाएंगे, इसीलिए इनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। A program is a sequence of instructions which operates on data to perform certain tasks such as finding a prime number. एक प्रोग्राम निर्देशों का एक क्रम है जो कुछ कार्यों को करने के लिए डेटा पर काम करता है। अब डेटा की बात हुई तो डेटा को भी समझ लेते हैं कि डेटा क्या होता है। In modern digital computers, data is represented in binary form by using two symbols zero and one. आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर डेटा को दो प्रतीकों जीरो और एक का उपयोग करके बाइनरी रूप में दर्शाता है। These are called binary digits और बिट्स। इन्हें बाइनरी डिजिट्स या बिट्स कहते हैं। यानी कोई भी एक नंबर जीरो या फिर एक, वो एक बिट होता है। एक बिट, या तो एक को कह लो एक बिट या तो जीरो को। और बाइनरी नंबर में यही सिर्फ दो नंबर होते हैं, जीरो और एक, और ना कोई नंबर और ना ही अल्फ़ाबेट्स, ओनली जीरो एंड वन। अब इंस्ट्रक्शन इंटरप्रेशन के बारे में देखते हैं। The control unit accept the binary form of instructions and interpret the instruction to generate control signals. मतलब नियंत्रण इकाई यानी सीयू निर्देश के बाइनरी रूप को स्वीकार करती है और नियंत्रण संकेतों को उत्पन्न करने के लिए निर्देशों को एग्जीक्यूट करती है। यानी निर्देशों को प्रोसेसर से प्रोसेस करके उसे आउटपुट यूनिट यानी मॉनिटर प्रिंटर के द्वारा दिखाती है। एग्जीक्यूट करना यानी उनका प्रोसेस करना और इंटरप्रेट करना यानी उसे बाइनरी फॉर्म में लो लेवल लैंग्वेज में करना जिसे सीपीयू प्रोसेस कर सके, इसको कहते हैं इंटरप्रेशन। फिर उन इंस्ट्रक्शन को समझकर जब सीपीयू उनका प्रोसेस करता है और उनको आउटपुट यूनिट मॉनिटर और प्रिंटर पर दिखाता है तो उसको एग्जीक्यूशन बोलते हैं। जैसे हमें दो और पाँच को जोड़ना है तो दो और पाँच सबसे पहले इंटरप्रेट होंगे और वो डिकोड होकर बाइनरी फॉर्म में सीपीयू को जाएंगे। उसके बाद सीपीयू उनको एग्जीक्यूट करेगा और उसको दो और पाँच को जोड़ देगा, तो इसको कहते हैं एग्जीक्यूशन, और वो जोड़ करके सात को मॉनिटर पर दर्शाएगा।
इसी को कहते हैं एग्जीक्यूशन सीपीयू के द्वारा। शायद अब आप इंटरप्रेशन और एग्जीक्यूशन को समझ चुके होंगे कि ये क्या होते हैं। ठीक है, तो ये वर्ड एग्जीक्यूशन और इंटरप्रेशन बार बार यूज़ होगा, तो इसको आप ध्यान रखना। These control signals then direct the ALU to perform a specified arithmetic और logic function on the data. यानी ALU जो होता है वो अर्थमेटिक लॉजिक इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करता है, यानी अंकगणितीय और तार्किक यानी लॉजिकल कार्यों को वह करता है, तो उनको प्रोसेस करेगा, उसके बाद में फिर हमें दिखाएगा। For a new operation one only needs to change the set of control signals. अगर हमें दूसरा कोई कार्य करना है तो हमें इंस्ट्रक्शन के सेट को चेंज करना होगा। इंस्ट्रक्शन दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, एक होता है ओपी कोड और एक होता है ऑपरेंड्स। यानी ओपी कोड उसे कहते हैं जैसे कि ऐड करना यानी जोड़ना, घटाना, गुणा करना, यानी कोई भी फंक्शन जो किसी ऑपरेंड्स पर करने हैं। ऑपरेंड्स यानी जैसे पाँच हो गया, दो हो गया, ये सारे ऑपरेंड्स कहला जाएंगे। जैसे पाँच प्लस दो बराबर सात है, तो पाँच और दो इसमें ऑपरेंड्स हैं, और प्लस जो लगा है ये हमारा एडिशन यानी ऐड करना, प्लस जो है वो हमारा ओपी कोड है। यानी ओपी कोड और ऑपरेंड्स इन दोनों से मिलकर हमारा इंस्ट्रक्शन बना होता है। अभी इंस्ट्रक्शन के बारे में विस्तार पूर्वक जानेंगे, तब तक हम और भी सारी चीज़ें पढ़ लेते हैं कि हमें इस यूनिट में क्या-क्या पढ़ना है। अब सीपीयू के बारे में जान लेते हैं कि सीपीयू क्या है। The arithmetic logic unit ALU and the control unit CU together are termed as the central processing unit. Control unit यानी CU, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट यानी अंकगणित तर्क इकाई ALU, इन दोनों को एक साथ सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहते हैं, यानी शॉर्ट में सीपीयू। और ये हमारे कंप्यूटर सिस्टम का एक सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण तत्व है। अब इनपुट आउटपुट डिवाइस के बारे में देख लेते हैं। इतनी देर से हम लोग बोल रहे हैं इनपुट और आउटपुट के बारे में, तो इसके बारे में देख भी लेते हैं इनपुट आउटपुट डिवाइस क्या होती हैं। The instructions and data to a computer are supplied by external environment. It implies that input devices are needed in the computer. Computer को इंस्ट्रक्शन और डाटा बाहरी वातावरण यानी बाहरी उपकरणों द्वारा दिया जाता है। इसका तात्पर्य है कि कंप्यूटर में इनपुट डिवाइसेस की आवश्यकता होती है जो कंप्यूटर को डाटा और इंस्ट्रक्शंस प्रदान कर सकें, जैसे माउस, कीबोर्ड। कीबोर्ड से हम कोई भी वर्ड इनपुट करते हैं जैसे ए बी सी डी, तो वो सब उसमें इनपुट होता है, वही इंस्ट्रक्शन के रूप में जाता है कंप्यूटर में। यानी कुछ भी कंप्यूटर को बताने के लिए हमें इनपुट डिवाइसेस की आवश्यकता होती है। और उसी तरह से कंप्यूटर से कुछ भी इंफॉर्मेशन हमें पाने के लिए आउटपुट डिवाइसेस की आवश्यकता होती है। The main responsibility of input devices will be to put the data in the form of signals that can be recognized by the system. Input devices की मुख्य जिम्मेदारी डेटा और इंस्ट्रक्शन को सिग्नल के रूप में कंप्यूटर को भेजना होता है। Similarly we need another component which will report the result in proper format. इसी तरह से हमें एक ऐसे घटक की आवश्यकता है जो हमें प्रॉपर फॉर्मेट में, जो परिणामों को उचित प्रारूप में हमें बताएगा या दिखाएगा, यानी स्पीकर्स और मॉनिटर और प्रिंटर। अगर आपको इस तरह के वीडियो हमेशा चाहिए तो इसके लिए प्लीज़ चैनल को अपना सपोर्ट दें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, जिससे हमें प्रोत्साहन मिले ताकि हम आपके लिए इससे भी अच्छे अच्छे स्टडी वीडियोस ला पाएँ। अब पढ़ते हैं मेमोरी और मेमोरी में लोकेशंस क्या होती है। The memory unit stores all the information in a group of memory cells such as a group of eight binary digits that is a byte और 16 बिट्स और 32 बाइट्स ETC। Memory unit सभी सूचनाओं को मेमोरी सेल के समूह में संग्रहित करता है, जैसे कि 8 बाइनरी अंकों में जो कि एक बाइट के बराबर होते हैं, या 16 बिट्स में यानी 2 बाइट, या 32 बिट्स यानी 4 बाइट आदि के समूह में होते हैं। These groups of memory cells और bits are called memory location. Memory cell या बिट्स के इन समूहों को मेमोरी लोकेशन कहा जाता है। The capacity of the main memory is measured in megabytes यानी एमबी और गीगाबाइट्स यानी जीबी। मुख्य मेमोरी की धारण करने की क्षमता का मापन मेगाबाइट्स यानी एमबी, गीगाबाइट्स यानी जीबी में होता है। अब ये देख लेते हैं स्टोरेज की फॉर्मेट क्या-क्या हैं। मेमोरी की स्टोरेज क्षमता में सबसे पहले सबसे पहले जो आती है वो सबसे पहले होती है एक बिट, जो सबसे छोटी इकाई होती है। मेमोरी की मेजर मेजरिंग क्षमता के लिए सबसे छोटी इकाई होती है और वही आठ बिट के समूह को एक बाइट कहा जाता है। अब इसी तरह 1024 बाइट्स को एक किलो बाइट कहा जाता है। वैसे भी आप जानते हैं 1000 ग्राम को जैसे एक किलोग्राम कहते हैं, वैसे ही 1024 बाइट्स को एक किलो बाइट कहते हैं। वैसे ही 1024 किलो बाइट्स को एक मेगाबाइट कहते हैं और 1024 मेगाबाइट्स को एक गीगाबाइट यानी जीबी। जीबी तो जानते ही होंगे, आपके मोबाइल की रैम जो होती है वो एक जीबी, दो जीबी, तीन जीबी ऐसे होती है ना, तो वही स्टोरेज है। अब मेमोरी की क्षमता किस में नापते हैं? स्टोरेज यानी कैपेसिटी, वो कितना धारण कर सकती है, कितना स्टोरेज ले सकती है, कितना आपके वीडियो या फिर एप्लीकेशंस या फिर आपका वो जो पबजी है वो भी, तो यही होता है जी बी, एम बी और के बी। तो सबसे छोटी कौन सी इकाई है? बिट, और उसके बाद में फिर बाइट यानी आठ बिट बराबर एक बाइट, ये ध्यान रखना। The key features of von Neumann architecture, मुख्य विशेषताएं Vonn Neumann Architecture की देख लेते हैं। The most basic function performed by a computer is the execution of a program. Computer द्वारा किया जाने वाला सबसे बुनियादी कार्य एक प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन होता है। The arithmetic logic unit A L U perform the arithmetic and logical operation in special storage areas called register as per the instructions of control unit. अंकगणित तर्क इकाई यानी ए एल यू अंकगणित और लॉजिकल कार्य करती है। एएलयू के कार्य Registers में होते हैं, जो एएलयू के पास उनको कुछ स्टोरेज प्रदान करते हैं, जैसे 8 बिट का, 16 बिट का, ऐसे 32 बिट्स का भी इतना स्टोरेज वो प्रदान करते हैं। और ये इसलिए लगाए जाते हैं क्योंकि Registers की स्पीड मेमोरी से बहुत ज़्यादा फास्ट होती है और सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू की भी बहुत ज़्यादा फास्ट होती है। सीपीयू यानी एएलयू और सीयू, इन सब की भी स्पीड बहुत फास्ट होती है। सबसे पहले मेमोरी से इंस्ट्रक्शन को ला करके Registers में Store किया जाता है, फिर उसके बाद में Registers से उनका एग्जीक्यूशन होता है, जिससे कंप्यूटर फास्टली काम कर सके। अभी हमें Registers के ही बारे में पढ़ना है, लेकिन हम अभी बेसिक Structure देख रहे हैं जो Vonn Neumann ने दिया था अपना बेसिक आर्किटेक्चर, उसके बारे में अभी देख रहे हैं। इसको अभी सही से समझ लेते हैं कि कंप्यूटर कैसे बना है और कंप्यूटर के अंदर की क्या क्या कैसे कैसे हार्डवेयर्स लगे हैं, कैसे कैसे इंस्ट्रक्शन उनका एग्जीक्यूशन होता है, ये सारी ये सारी चीज़ें हमें Vonn Neumann Architecture बताता है। अब इसका थर्ड पॉइंट देखते हैं। IO devices allow data input and reporting of the result in proper form and format. IO devices मतलब input output devices. Input output device उचित रूप और प्रारूप में डेटा इनपुट और परिणामों को रिपोर्टिंग की अनुमति देता है। सूचना के हस्तांतरण के लिए एक कंप्यूटर सिस्टम को आंतरिक रूप से सिस्टम इंटरकनेक्शन की आवश्यकता होती है। ऐसी ही एक इंटरकनेक्शन संरचना है बस इंटरकनेक्शन। यानी जैसे हमको अगर टीवी चलाना है तो टीवी को चलाने के लिए हमें इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता होगी और इलेक्ट्रिसिटी के लिए हमें तारों की आवश्यकता होगी कि तार उसके अंदर लगा करके टीवी में इलेक्ट्रिसिटी ला पाएँ। तो वो जो तार होगा वही हमारा बस इंटरकनेक्शन होगा। और यही चीज़ उसमें ज़्यादा होती है, बहुत सारे तारों का सेट होता है तो उसको बस इंटरकनेक्शन कहते हैं। और ये स्पेशल स्पेशलाइज्ड होते हैं किसी आकार के लिए, जैसे 8 बिट के लिए या 16 बिट के लिए या 32 बिट्स के लिए, कि मेमोरी से सीपीयू को इंस्ट्रक्शन 32 बिट्स में ले जाना है, यानी रैम से 32 बिट्स में ले जाना है या फिर 16 बिट में ले जाना है या फिर 8 बिट में, वो सब पहले से फिक्स होता है उसमें। और इसी के बेस पर बस इंटरकनेक्शन लगा होता है उसमें, जिससे डेटा और इंस्ट्रक्शंस आसानी से एक से दूसरी जगह जा पाएँ, सीपीयू से मेमोरी में, मेमोरी से सीपीयू में और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस में। Main memory is needed in a computer to store instructions and the data at the time of program execution. Memory to CPU is an important data transfer path. Program execution के लिए कंप्यूटर में मेन मेमोरी की आवश्यकता होती है, वो इंस्ट्रक्शन को Store कर सके और ज़रूरत पड़ने पर सीपीयू को दे सके। और जैसा मैंने पहले ही कहा कि मेमोरी से सीपीयू में जाने के लिए हमारे पास एक विशेष प्रकार के तारों का सेट होता है, यानी यानी उनको बस कहते हैं। The amount of information which can be transfer between CPU and memory depends on the size of bus connecting the two. जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि बस के आकार पर ही डिपेंड करता है कि, कि बस जितनी बड़ी होगी यानी उसकी चौड़ाई जितनी होगी उतना ही ज़्यादा इंफॉर्मेशन को सीपीयू से मेमोरी में, मेमोरी से सीपीयू में ले जा सकती है। It was pointed out by Von Neumann that the same memory can be used for storing data and instructions. In such a case, the data can be treated as the data on which processing can be performed, while instruction can be treated as data which can be used for the generation of control signals. Von Neumann द्वारा यह बताया गया कि डेटा और निर्देशों को संग्रहित करने के लिए उसी मेमोरी का उपयोग किया जा सकता है, लेकिन एक हार्वर्ड Structure था उसमें यह नहीं था। उसमें इंस्ट्रक्शंस को दूसरी मेमोरी में और डाटा को दूसरी मेमोरी में स्टोर किया जाएगा। इस मामले में डेटा को एक ऐसे डेटा के रूप में माना जा सकता है जिस पर प्रसंस्करण यानी प्रोसेसिंग किया जा सकता है, जबकि निर्देशों को डेटा के रूप में माना जा सकता है जिसका उपयोग नियंत्रण संकेतों के निर्माण के लिए किया जा सकता है। यानी मेमोरी में इंस्ट्रक्शन जो होते हैं उनको एक ऐसे डेटा के रूप में माना जा सकता है जो डेटा भी होते हैं और तो और उनका प्रयोग कंट्रोल सिग्नल भी उत्पन्न करने के लिए किया जा सकता है। The von Neumann machine use store program concept या स्टोर प्रोग्राम कॉन्सेप्ट की अवधारणा पर बेस्ड है कि मेमोरी में जो डाटा जाना है वो सेपरेट फॉर्मेट में हो, यानी एक के बाद एक instructions. Execution of instructions in von Neumann machines is carried out in sequential fashion unless expressly altered by the programs itself from one instruction to the next. इसका मतलब है Vonn Neumann मशीन में निर्देशों का निष्पादन क्रमिक रूप से किया जाता है जब तक कि प्रोग्राम द्वारा ही स्पष्ट रूप से परिवर्तन नहीं किया जाता है। A von Neumann machine has only a single path between the main memory and control unit. This feature constraint is referred to as von Neumann bottleneck. Von Neumann machine में मुख्य मेमोरी के बीच केवल एक ही रास्ता होता है और नियंत्रण इकाई सीयू इस सुविधा या बाधा को वॉन न्यूमैन टोटी के रूप में जाना जाता है। इस वॉन न्यूमैन के बेसिक Structure में यह दर्शाया गया है कि मेन मेमोरी से सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू कैसे जुड़ा होता है और इनपुट आउटपुट सिस्टम कैसे जुड़े होते हैं, कहाँ से जुड़े होते हैं। सीपीयू में ऑपरेशनल Registers होते हैं, अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट होता है, कंट्रोल यूनिट होता है और ये सब बसेस के द्वारा मेन मेमोरी और इनपुट आउटपुट सिस्टम से कनेक्टेड होते हैं, जिसमें एड्रेस इंटरकनेक्शन मेन मेमोरी से होता है, डाटा इंटरकनेक्शन होता है मेन मेमोरी से। ऐसे ही डाटा और कंट्रोल इंफॉर्मेशन इंटरकनेक्शन इनपुट और आउटपुट सिस्टम से होता है। और भी बहुत सारे इंटरकनेक्शन होते हैं, लेकिन इसमें बेसिक Structure दिखाया गया है। और तो बहुत सारी चीज़ें हमने पहले ही बता दी है आपको, अब तक शायद आप समझ चुके होंगे। अगर नहीं समझे हो तो कमेंट में बता देना, मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में उसको बता दूंगा।
अब इंस्ट्रक्शन के एग्जीक्यूशन के बारे में पढ़ेंगे और ये उदाहरण के द्वारा समझेंगे कि इंस्ट्रक्शन कैसे एग्जीक्यूट होते हैं। सबसे पहले प्रॉब्लम यानी क्वेश्चन है, write a program to add two numbers, जो दो नंबर को ऐड करता हो। तो हमें दो वैल्यू ऐसे अज्यूम कर लेनी है जो हमें जोड़नी है। जैसे हमने ए बराबर फाइव मान लिया और बी बराबर टू मान लिया, ये हमने वैल्यू अज्यूम कर ली। और ये सी लैंग्वेज का प्रोग्राम लिखा हुआ है जिसमें hash include S T D I O dot H लिखा होता है और ये सबसे पहले लिखना ही पड़ता है और उसके बाद में मेन लिखना पड़ता है और ये इंट इंट लिखा है, उसके बाद में पूरा प्रोग्राम लिखा है जिसमें हमने ए की वैल्यू को पाँच बता दिया और बी की वैल्यू को दो, सी को डिफाइन कर दिया कि ये भी कोई एक वेरिएबल है, यानी ये भी कुछ है, सी भी कोई अंक है। और अब हमको सी की वैल्यू नीचे दी गई है कि इंस्ट्रक्शन क्या है, सी को लिया है कि ए प्लस बी, यानी ए और बी को जोड़ोगे तो सी मिलेगा। हमने तो इसको लिख दिया प्रोग्राम, लेकिन अब ये प्रोसेसर में कैसे प्रोसेस होगा इसके बारे में देखते हैं। तो हमको अब सी बराबर ए प्लस बी ये हमको प्रोसेसर करके देगा, इसकी वैल्यू हमको प्रिंट एफ के द्वारा प्रोसेसर देगा, लिखेगा द एडेड वैल्यू इज पाँच और दो क्या होता है सात, तो द एडेड वैल्यू इज सेवन, तो ये लिख के देगा। और ये करेगा कैसे इसके बारे में देखते हैं कि ये प्रोसेसर एग्जीक्यूट कैसे करता है इस प्रोग्राम को। The program at line four declares variable that will be equivalent to three memory locations, namely A, B and C. At line 5 these variable are added and at line 6 the value of C is printed. जो हमने पहले ही बता दिया वो चीज़ इसमें लिखी हुई है। आपके लिए ये पीडीएफ बनाई है जिससे आप इसको समझ पाएँ। लाइन नंबर चार में ए, बी और सी को डिक्लेयर किया हुआ है और उसका पांचवी लाइन में सी की वैल्यू लिखी हुई है कि ए और प्लस बी करोगे तो सी की वैल्यू मिलेगी, और उसको दर्शाने के लिए सिक्स लाइन में प्रिंट एफ लिखा हुआ है जिससे वो वैल्यू एग्जीक्यूट होने के बाद हमें मॉनिटर पर दिखेगी। First you need to compile this program to convert it to machine language. सबसे पहले हमें इसे मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए कंपाइल करना पड़ेगा। इंटरप्रेट और कंपाइल में बस थोड़ा सा ही फ़र्क है, जिससे ये इंस्ट्रक्शन मशीन लैंग्वेज यानी बाइनरी लैंग्वेज के फॉर्मेट में आ जाएं। कंपाइल करना मतलब कि यानी कन्वर्ट करना मशीन लैंग्वेज में, जिसे सीपीयू समझ सके, हम लोगों के समझने के लिए नहीं है, वो सिर्फ सीपीयू समझता है। Let us assume a hypothetical instruction set of a machine of a size of 16 binary digits यानी बिट इंस्ट्रक्शन एंड डाटा। सबसे पहले हमने 16 बिट्स का एक इंस्ट्रक्शन मान लिया कि ये सारे जो मिलकर होंगे वो 16 बिट्स में आ जाएंगे, यानी इसका ओपी कोड और इसके ऑपरेंड्स जो एडिशन करना है या फिर कुछ भी होना है यानी ओपी कोड, ये इसके 16 बिट में आएंगे, यानी एक इंस्ट्रक्शन 16 बिट का होगा। अब एक बार और इंस्ट्रक्शन के बारे में देख लेते हैं। Each instruction of the machine consist of two components. Her instruction machine का दो कंपोनेंट्स से बना होता है। पहला है ऑपरेशन कोड यानी ओपी कोड That specifies the operation that is to performed by the instruction. OP code यह दर्शाता है कि कौन सा कार्य इंस्ट्रक्शन से होना है। Address of the operand in memory on which the given operation is to be performed, यानी दूसरा ऑपरेंड होता है जो मेमोरी लोकेशन में डाटा होता है उसका एड्रेस होता है। ऑपरेंड क्या होता है? मेमोरी लोकेशन में जो डाटा होता है उसका एड्रेस होता है। जैसे पाँच दो है तो उसका एड्रेस क्या होगा? ऑपरेंड, कि वह मेमोरी लोकेशन में यानी मेमोरी में किस जगह पर है, वो होता है ऑपरेंड यानी डाटा का एड्रेस। आप इस चित्र के जरिए इंस्ट्रक्शन का फॉर्मेट समझ सकते हैं। जैसे इसमें जीरो से फिफ्टीन नंबर तक बिट्स के फॉर्मेट लिखे गए हैं, यानी जीरो से फिफ्टीन तक सिक्सटीन बिट्स का इंस्ट्रक्शन हुआ। जीरो को भी मिलाया जाएगा तो सिक्सटीन हो जाएंगे। ऐसे एक से चालू करते तो सिक्सटीन तक आता, नहीं तो जीरो से चालू किया है तो फिफ्टीन तक। यानी ये इंस्ट्रक्शन का फॉर्मेट कितने बिट्स का हुआ, जिसमें कुछ बिट्स में ऑपरेशन कोड है और कुछ बिट्स में ऑपरेंड एड्रेस है। ये है इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट। और इधर एक डाटा फॉर्मेट दिया गया है कि डाटा कैसे होता है। इसमें जो ऑपरेंड एड्रेस है ये डाटा का एड्रेस होता है, ना कि डाटा होता है। और ये जो इधर लिखा है ये जीरो से फिफ्टीन तक ये डाटा है जो बाइनरी फॉर्म में होता है। यानी अगर हमको पाँच को बाइनरी भाषा में लिखना है सिक्सटीन बिट्स में, अगर हम इस फॉर्मेट में पाँच को लिखना चाहें यानी सिक्सटीन बिट्स फॉर्मेट में अगर पाँच को लिखना चाहें तो बाईं साइड से तेरह जीरो लिखने पड़ेंगे, उसके बाद वन जीरो वन, और ये हो जाएगा इसका डाटा फॉर्मेट, यानी ये हो जाएगा पाँच। और ये पाँच का एड्रेस, जो एड्रेस होगा वो यहाँ पर होता है, ऑपरेंड एड्रेस। अब रजिस्टर के बारे में देख लेते हैं कि ये क्या होता है। Registers are the temporary storage location in CPU for program execution. Register CPU में एक टेम्पोररी स्टोरेज बनाते हैं जिससे डाटा कुछ समय के लिए वहां पर रोक सके। The minimum set of registers required for Von Neumann machines. Von Neumann machine के लिए आवश्यक रजिस्टर का सेट। ये पांच Registers और इनके बारे में लिखा हुआ है। कम से कम इतने Registers Vonn Neumann मशीन के लिए आवश्यक होते हैं। अब इनको एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले एक्यूमुलेटर रजिस्टर यानी एसी, शॉर्ट में इसको एसी बोलते हैं। This register is use to store data temporarily for computation by ALU. ALU के द्वारा कंप्यूटेशन के लिए यानी एएलयू के द्वारा गणना के लिए यह कुछ समय के लिए डाटा स्टोर करता है। AC is considered to contain one of the operands. यह एक समय पर एक ऑपरेंड को स्टोर कर सकता है। The result of computation by ALU is also stored back to AC. Arithmetic logic unit द्वारा गणना का परिणाम वापस एसी यानी एक्यूमुलेटर रजिस्टर में ही स्टोर किया जाता है। It implies that the operand value is overwritten by the result. इसका तात्पर्य यह है कि परिणाम द्वारा ऑपरेंड्स का मान ओवरराइट किया गया है।
अब पढ़ते हैं मेमोरी एड्रेस रजिस्टर यानी एम ए आर के बारे में। It specifies the address of memory location from which data or instruction is to be accessed, read operation, or to which the data is to be stored, write operation. यह मेमोरी लोकेशन का पता निर्दिष्ट करता है जिससे डेटा या निर्देश को एक्सेस किया जाना है, यानी मेमोरी से कुछ पढ़ना, मेमोरी रीड करना कि उसमें कहाँ क्या है, या जिसमें डेटा स्टोर किया जाना है, यानी किस स्थान पर डाटा को स्टोर किया जाना है, यानी write operation. Memory address register, इसके बारे में थोड़ा और पढ़ते हैं। मेमोरी के आगे इसमें एड्रेस नाम लिखा है, तो इसका मतलब क्या है कि ये एड्रेस स्पेसिफाई करता है कि मेमोरी में कहाँ पर इंस्ट्रक्शन है, कहाँ पर डाटा है, कहाँ से लेना है, तो ये सारी चीज़ें मेमोरी एड्रेस रजिस्टर करता है। मेमोरी एड्रेस रजिस्टर मेमोरी में से डाटा और इंस्ट्रक्शंस को फेच करके सीपीयू को बताता है कि डाटा मेमोरी के इस स्थान पर है और यहाँ से डाटा को उठाना है। अब पढ़ते हैं एमबीआर रजिस्टर के बारे में। Memory buffer register, it is a register which contains the data to be written in the memory, यानी राइट ऑपरेशन, और it receives the data from the memory, यानी रीड ऑपरेशन। इसमें एक वर्ड यूज़ हुआ है कंटेंस द डाटा, ये चीज़ इसमें मेन है। और ऊपर वाले रजिस्टर में क्या था, उसमें लोकेशन थी यानी एड्रेस, उसमें एड्रेस स्टोर होता था। मेमोरी एड्रेस रजिस्टर मतलब वो एड्रेस का पता लगाता था कि डाटा कहाँ पर है। और ये जो एम बी आर है यानी मेमोरी बफर रजिस्टर, ये मेमोरी से डाटा को ला करके स्टोर करता है जिसको एग्जीक्यूट करना है, यानी जिन इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करना है और जिन पर काम करना है और जिनका प्रोसेस ए एल यू द्वारा किया जाना है। अब प्रोग्राम काउंटर रजिस्टर यानी पी सी रजिस्टर के बारे में देखते हैं कि इसका क्या काम होता है। It keeps track of the instruction that is to be executed next, that is after the execution of an ongoing instructions. यह उस निर्देश का ट्रैक रखता है जिसे आगे निष्पादित किया जाना है, अर्थात चल रहे निर्देश के निष्पादन के बाद अन्य इंस्ट्रक्शन। मतलब कि ये एक ट्रैक रिकॉर्ड रखता है कि एक इंस्ट्रक्शन के बाद दूसरा कौन सा इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होना है, उसका एड्रेस पहले से ही पता करके रखता है और वो एड्रेस रजिस्टर में भेज देता है। फिर एड्रेस रजिस्टर वहाँ से उस एड्रेस को फेच कर लेता है, सीपीयू को बताता है और सीपीयू फिर एमबीआर रजिस्टर के माध्यम से उसे स्टोर कर लेता है। फिर सीपीयू एमबीआर रजिस्टर के माध्यम से उसमें जो भी डाटा और इंस्ट्रक्शन होता है उसको स्टोर कर लेता है और फिर वह उसे इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में देता है। इंस्ट्रक्शन रजिस्टर अभी पढ़ेंगे कि इंस्ट्रक्शन रजिस्टर क्या होता है। फिर इंस्ट्रक्शन रजिस्टर उसको एक्यूमुलेटर में अंकगणितीय और लॉजिकल कार्यों को करने के लिए देता है।
जो ए एल यू के पास वाला रजिस्टर होता है, और वहीं पर सारे अंकगणितीय और लॉजिकल कार्य किए जाते हैं, यानी एग्जीक्यूशन वहीं पर होता है। उसके बाद में फिर फिर से जहाँ जहाँ से आया था वहीं वहीं से वापस भेज दिया जाता है। अब पढ़ते हैं इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के बारे में। Here the instructions are loaded prior to execution. यहाँ निर्देश एग्जीक्यूशन से पहले लोड किए जाते हैं। अब इस चित्र के माध्यम से समझेंगे कि इंस्ट्रक्शन कैसे एग्जीक्यूट होते हैं, कैसे कहाँ से आते हैं, क्या-क्या इनका प्रोसेस होता है और ए एल यू कैसे इसको एग्जीक्यूट करता है। सबसे पहले इस चित्र के ऊपर जो कमेंट दी हुई हैं उनको पढ़ लेते हैं, उसके बाद में फिर मैं बताऊंगा कि ये कैसे क्या-क्या इसका प्रोसेस है। All representations are in decimals. सभी अंकों को दशमलव नंबर में दर्शाया गया है, बल्कि वास्तव में ये सब बाइनरी अंकों में होते हैं। इस चित्र में मेमोरी का साइज 16 बिट दिया हुआ है। The number of memory location is 16। 0 से 15 तक, 1 से 15 तक ये और 0 वाली मिलाकर सोलह, 16 सेल हैं। और ये 16 सेल जो हैं ये हमारी मेमोरी लोकेशंस हैं जिनमें इंस्ट्रक्शंस होते हैं। वास्तव में मेमोरी जो रैम होती है वो एक जी बी, दो जी बी, तीन जी बी ऐसे होती है, मतलब ज़्यादा स्टोरेज वाली होती है। लेकिन इसमें सबसे छोटा नमूना दर्शाया गया है कि अगर हम 16 वर्ड साइज़ की एक मेमोरी लें तो उसमें कैसे क्या प्रोसेस होता है उसके बारे में दर्शाने के लिए ये दिया गया है। अगर ये 16 बिट्स वाले जो सेल्स हैं, अगर ये एक जी बी मेमोरी में होते तो ये बहुत सारे हो जाते, लेकिन ये 16 बिट का दर्शाया गया है जिससे हम इसको समझ पाएँ। ये मेमोरी 16 लोकेशंस की दर्शाई गई है, जो हर एक लोकेशन 16 बिट्स की है, जो एक जी बी मेमोरी की तुलना में बहुत ही कम है। 16 bits only. 16 word size, एक वर्ड जो होता है वो 16 बिट्स, 32 बिट्स या 64 बिट्स का भी हो सकता है और वो 8 बिट्स का भी हो सकता है। लेकिन बाइट जो होता है वो फिक्स होता है, वो 8 बिट्स का होता है। तो हमेशा हम अगर मेमोरी को पढ़ना है तो हमको वर्ड का इस्तेमाल करना पड़ेगा, और वर्ड भी जो 16 बिट्स वाला हो या फिर 32 बिट्स वाला हो तो ऐसे हम बोल सकते हैं। हम इन सबको बाइट्स तो नहीं बोल सकते, लेकिन वर्ड्स बोल सकते हैं। जो ये दी गई हैं इनको लोकेशंस बोलेंगे। इनको क्या बोलेंगे? इस मेमोरी की लोकेशन सेल। बल्कि ये बाइनरी नंबर में होती हैं। ये लोकेशन सेल जो होती हैं ये बाइनरी नंबर में होती हैं, जो कमेंट्स में बताया गया है। Size of each memory location is 16 bits यानी 2 बाइट्स। बताए ना कि हर एक वर्ड का यानी हर एक सेल का साइज क्या है, 16 bits. Compare with contemporary machine word size of 16 bits, 32, 64 bits. अभी बताया ना कि वर्ड का साइज क्या हो सकता है, 16 बिट, 32 बिट्स या 64 बिट्स में हो सकता है। यानी ये जो बताया गया है वर्ड मतलब एक लोकेशन सेल, एक लोकेशन सेल का साइज क्या हो सकता है, 32 बिट्स का हो सकता है, 64 का भी हो सकता है, 8 का भी हो सकता है और 16 का भी हो सकता है। लेकिन उस सेल को वर्ड बोलेंगे और एक लोकेशन बोलेंगे, मेमोरी में एक लोकेशन बोलेंगे। The size of this sample memory 16 word.
इसका सैंपल मेमोरी का साइज 16 वर्ड हो गया। अगर मेन मेमोरी से तुलना करें तो साइज विच इज़ एक सौ अट्ठाईस एम बी, दो सौ छप्पन एम बी, पाँच सौ बारह एम बी और मोर, मतलब एक सौ अट्ठाईस एम बी हो सकता है, दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह और इससे भी ज़्यादा हो सकता है। In the diagram M A R is pointing to location ten. M A R जो है लोकेशन टेन को पॉइंट कर रहा है। इसके बारे में भी देखेंगे, तब तक ये सब पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। The last operation performed was read memory location ten which is sixty five in this, thus the content of M B R is also sixty five. अब इसके बारे में पढ़ते हैं क्या ये बता रहा है, कैसे क्या है। इसका प्रोसेस बताते हैं कि क्या है। सबसे पहले पीसी, यानी ये जो पीसी वाला रजिस्टर है, प्रोग्राम काउंटर, ये सबसे पहले जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होना होता है उसका एड्रेस रखता है। जिस लोकेशन के इंस्ट्रक्शन को या डाटा को लाना है तो उसका ट्रैक रिकॉर्ड रखता है। पीसी क्या रखता है, ट्रैक रिकॉर्ड रखता है, उसका एड्रेस रखता है। वही ट्रैक रिकॉर्ड एक एक करके एम ए आर रजिस्टर को देता है। एम ए आर रजिस्टर हर एक एड्रेस को फेच करने के बाद दूसरा एड्रेस फेच करता है। सबसे पहले प्रोग्राम काउंटर उस ट्रैक रिकॉर्ड को एम ए आर को देगा। उस ट्रैक रिकॉर्ड में जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होना है उसका रिकॉर्ड एम ए आर रजिस्टर को देगा। मेमोरी एड्रेस रजिस्टर वहाँ मेमोरी लोकेशन पर जा कर के एड्रेस को फेच कर लेगा, यानी एड्रेस बता देगा कि इस लोकेशन पर ये डाटा है, ये इंस्ट्रक्शन है और इसको एग्जीक्यूट करना है। अब मेमोरी बफर रजिस्टर के द्वारा डाटा और इंस्ट्रक्शन को लाया जाता है। मेमोरी की टेन नंबर वाली लोकेशन पर 65 वैल्यू है, तो इस 65 वैल्यू को अब मेमोरी बफर रजिस्टर में लाया गया, मतलब ये डाटा या इंस्ट्रक्शंस को लाती है और अपने में स्टोर करती है। एम ए आर रजिस्टर का क्या काम था? एम ए आर रजिस्टर एड्रेस ढूंढती है और एड्रेस बताती है कि यहाँ से आपको डाटा लाना है और इसका एग्जीक्यूशन करना है। उस डाटा या इंस्ट्रक्शन को अगर इंस्ट्रक्शन होगा तो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर को देगा और अगर डाटा होगा तो एक्यूमुलेटर रजिस्टर को देगा। अगर इंस्ट्रक्शन हुआ तो वो सबसे पहले इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में आएगा और वह डिकोड होगा। उस इंस्ट्रक्शन पर क्या काम करना है, क्या होना है, किस डाटा को क्या करना है, वो सारा इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में होगा कि उस पर क्या करना है। फिर वो फिर इंस्ट्रक्शन रजिस्टर एक्यूमुलेटर को ये सब दे देगा। अब एक्यूमुलेटर रजिस्टर उस पर अंकगणितीय या फिर लॉजिकल कार्य ए एल यू के द्वारा करेगा। और सी यू का काम क्या होता है, इसमें सब सी यू का काम तो बताया ही नहीं। तो सी यू का काम ये होता है, सी you control signal देता है जिससे सारे रजिस्टर समय समय पर अपनी बारी बारी से काम करते हैं, जिससे सारा काम वन बाय वन हो। अब ए एल यू के द्वारा एक्यूमुलेटर रजिस्टर में इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होने के बाद में फिर से उसी तरीके से वापस भेजे जाते हैं। फिर एक्यूमुलेटर रजिस्टर से उस डाटा को एम बी आर रजिस्टर में या फिर इनपुट आउटपुट रजिस्टर में, इसमें इनपुट आउटपुट रजिस्टर तो नहीं दिया है, लेकिन इनपुट आउटपुट रजिस्टर में दे करके उसको बाहर भेजे जाते हैं, इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करके बाहर भेजा जाता है। अगर मेमोरी में स्टोर करना है तो फिर एम ए आर रजिस्टर फिर फेच करता है कि किस मेमोरी लोकेशन में उसको भेजना है, यानी स्टोर करना है। मेमोरी लोकेशन ढूंढने के बाद फिर एम बी आर रजिस्टर द्वारा उस लोकेशन में उस डाटा को भेज दिया जाता है एग्जीक्यूट होने के बाद।
अब इन कोड्स को देख लेते हैं। High level language instructions to assembly machine language instructions. Assembly machine निर्देशों के लिए उच्च स्तरीय भाषा निर्देश। ये क्या है? हाई लेवल लैंग्वेज के इंस्ट्रक्शन जो मशीनरी भाषा में इंस्ट्रक्शन को कन्वर्ट करते हैं। एक तरफ लिखा है ऑपरेशन कोड और एक तरफ है डेफिनेशन यानी ऑपरेशन कि किस कोड से क्या काम होना है। सबसे पहले है Load. Load का क्या मतलब है? Load the accumulator with the content of memory. Accumulator register में मेमोरी का कंटेंट Load करना। और उसके बाद में है फिर Store. इसका मतलब है store the current value of accumulator in the memory. Accumulator से जो करंट वैल्यू है, जो उस समय वैल्यू है एक्यूमुलेटर रजिस्टर में, उस वैल्यू को मेमोरी में Store करना। फिर उसके बाद में है Add. Add का मतलब क्या होता है? Add the value from memory to the accumulator. Memory से एक्यूमुलेटर में वैल्यू को ऐड करना। अब इसको समझाने के लिए एक सैंपल लिया गया है। A sample machine instruction for the assumed system for line 5 that is C बराबर A plus five in the program would be. अभी जो थोड़ी देर पहले सी लैंग्वेज की प्रोग्रामिंग की थी, सी लैंग्वेज में एक प्रोग्राम जो लिखा था, उस प्रोग्राम में पाँचवें नंबर की लाइन पर सी बराबर ए प्लस बी लिखा है। और इस प्रोग्राम को अब देखें क्या है Load, Add और Store, क्या क्या इसमें फंक्शन है। सबसे पहले Load, सबसे पहले लिखा है Load ए। अगर दिया गया है Load ए तो उसका मतलब क्या होगा? Load the content of memory location A to the accumulator register. मतलब जो ए लोकेशन पर जो डाटा है या इंस्ट्रक्शन है, डाटा को एक्यूमुलेटर रजिस्टर में Store करना। Add B, add the contents of B to contents of accumulator and store results in accumulator. इसका मतलब ये हुआ कि memory location B, B number या कुछ है ऐसे लोकेशन, तो उस लोकेशन पर कोई भी इंस्ट्रक्शन या डाटा जो भी हो उसको एक्यूमुलेटर में दूसरे कंटेंट्स के साथ ऐड करना और उसके बाद में उनका जो रिजल्ट आए उसको भी एक्यूमुलेटर रजिस्टर में Store करना। Store सी का मतलब है store the content into location C, यानी मेमोरी में जो सी लोकेशन है, वैसे बाइनरी फॉर्म में लोकेशन होती हैं बाइनरी नंबर के फॉर्म में, लेकिन इसमें ए और बी और सी दिखाया गया है, मतलब कि वैल्यू को ए बी सी में डिफाइन किया गया है। एक्यूमुलेटर रजिस्टर से उस वैल्यू को सी लोकेशन पर Store करना पड़ेगा। Let us assume that the above machine instructions are stored in three consecutive memory locations 1, 2 and 3 and the PC contains a value 1 which in turns is address of first these instructions. यह मानते हुए कि उपरोक्त मशीन निर्देश लगातार तीन मेमोरी स्थानों एक, दो और तीन में संग्रहित है और पीसी में मान एक है जो इन निर्देशों में से पहले का पता है, यानी अभी पीसी यानी प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू वन है जो सबसे पहले वाले का पता है। पहले वाली लोकेशन जो ये चित्र में दिखाया गया है Load ए, Load ए किस में है? वन वाली लोकेशन पर है। लोकेशन वन की वैल्यू को एग्जीक्यूट करना है सबसे पहले, उसके बाद में फिर प्रोग्राम काउंटर टू होगा तो ऐड बी यानी दो वाली लोकेशन को ऐसे होगा। अब इसका एग्जीक्यूशन नीचे के दिए हुए स्टेप के अनुसार होगा। सबसे पहले हमको करना क्या है, Fetch first instruction into CPU. पहले इंस्ट्रक्शन को सीपीयू में फेच करना है। तो सबसे पहले स्टेप वन है फाइंड और calculate the address of the first instruction in memory. M A R register द्वारा मेमोरी लोकेशन में जो नंबर वन वाला इंस्ट्रक्शन है या डाटा है उसको सबसे पहले फेच करना है। उसके बाद में उस एड्रेस को एम ए आर रजिस्टर से एम बी आर रजिस्टर को बताना है। In this machine example the next instruction address is contain in P C register. ये तो आपको पता है कि ये इंस्ट्रक्शन के ट्रैक को रखता है। It contains one, और अभी इसने वन नंबर वाली लोकेशन को रखा है, मतलब कि वन नंबर वाली लोकेशन सबसे पहले एग्जीक्यूट होनी है। उसके बाद में जब पीसी की वैल्यू यानी प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू दो हो जाएगी, यानी दो नंबर वाली लोकेशन को फिर एग्जीक्यूट करना होगा। वन नंबर में क्या है? Which is the address of first instruction to be executed. Bring the binary instruction to IR register. इसके लिए ये कुछ स्टेप्स हैं। बाइनरी इंस्ट्रक्शंस को IR register में यानी इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में लाने के लिए कुछ नीचे स्टेप दिए हुए हैं। Passing the content of PC to memory address register so that the instruction pointed to by PC is fetched. ये तो सब आपको पता ही है। That is location one's content is fetched, मतलब वन लोकेशन का फेच एड्रेस रजिस्टर के द्वारा कर लिया गया, फेच कर लिया गया। CPU uses memory read operation, thus bring contents of location pointed by MAR 1 in this case to the MBR. अब CPU memory read operation उस लोकेशन पर करेगा जो MAR register द्वारा पॉइंट की हुई है, और उस लोकेशन का डाटा MBR register में लाया जाएगा। Content of MBR is transfer to IR. अब MBR से IR में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। In addition PC is incremented to point our next instruction in sequence two, इसलिए प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू दो हो जाएगी। मतलब अब दूसरे वाले इंस्ट्रक्शन के लिए एग्जीक्यूशन का कार्य होगा। पहले वाले तो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में आ गया, अब दूसरे वाले पर कार्य होगा। उससे पहले अब एग्जीक्यूशन देखते हैं इसका। स्टेप थ्री में है the I R has the instruction load A. I R में इंस्ट्रक्शन लोड ए अब है, जो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर ऐसे डिकोड करेगा, load the content of address A in the accumulator register, यानी एड्रेस ए का जो डाटा है उसको एक्यूमुलेटर रजिस्टर में लोड कर दो। स्टेप फोर में the address of operand that is thirteen, जो ऑपरेंड का एड्रेस है यानी जो डाटा का एड्रेस है वो तेरह है, दैट इज ए, जो ए है, is transfer to M A R register, यानी एड्रेस रजिस्टर में उस एड्रेस को सबसे पहले लाया जाएगा। अब उस थर्टीन एड्रेस को फिच किया जाएगा एड्रेस रजिस्टर द्वारा। स्टेप फाइव में उस डाटा को जो एम ए आर रजिस्टर द्वारा स्पेसिफाई किया गया है, अब उसको एम बी आर रजिस्टर में मेमोरी लोकेशन थर्टीन से जो एम ए आर रजिस्टर द्वारा फेच किया गया है उसको लाया जाएगा। उसके बाद में डाटा को एम बी आर से एक्यूमुलेटर रजिस्टर में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। Thus the accumulator register is loaded with the content of location A. अब एक्यूमुलेटर रजिस्टर में पांच वैल्यू जो लोकेशन थर्टीन की है यानी लोकेशन ए की, वो अब आ चुकी है। Now the instruction one execution is complete. अब इंस्ट्रक्शन वन का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो चुका है। अब next instruction that is two. अब जो दूसरा इंस्ट्रक्शन था प्रोग्राम काउंटर में यानी दो नंबर वाली वैल्यू, तो अब उसको एग्जीक्यूट करना पड़ेगा। उसके बाद में फिर पीसी की वैल्यू तीन हो जाएगी जब दो वाला एग्जीक्यूट हो जाएगा। This instruction is add B. अब जो दूसरे नंबर वाला है वो ऐड बी है, वो भी अब ऐसे ही आएगा और ऐसे ही सारी वैल्यू एग्जीक्यूट होंगी। अभी नीचे वाला देखते हैं। On execution of the instruction at memory location three, जब सीपीयू में मेमोरी लोकेशन थ्री का जो स्टोर सी वाला इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगा तो अब पीसी यानी प्रोग्राम काउंटर की वैल्यू चार हो जाएगी। और अब जो ये लोकेशन सी में स्टोर करने वाला है तो इसको अब मेमोरी लोकेशन सी पर उस डाटा की वैल्यू को स्टोर कर दिया जाएगा जो रिजल्ट आया होगा एएलयू द्वारा एग्जीक्यूट यानी अर्थमेटिक लॉजिक इंस्ट्रक्शन यानी अंकगणितीय कार्य होने के बाद पाँच और दो जो जुड़े हैं उनकी वैल्यू सात को अब memory location memory location C में स्टोर कर दिया जाएगा। अब Instruction Cycle के बारे में पढ़ेंगे। वैसे ये टॉपिक तो ऊपर वाले टॉपिक पर ही बेस्ड था, उसको अगर सही से समझ गए तो ये आसानी से समझ जाएंगे Instruction Cycle क्या होती है। लेकिन अब देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या प्रोसेस होता है। सबसे पहले एक तरफ इसका एस नंबर लिखा है, उसके बाद स्टेप टू परफॉर्म्ड, ये सारे जो स्टेप होने हैं, हाउ इज़ इट डन यानी ये कैसे किए जाते हैं, हु डज इट और इसे कौन करता है। Instruction Cycle में देखें तो सबसे पहला स्टेप होता है calculate the address of next instruction to be executed. जो भी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होना है अब उसके एड्रेस की गणना करना है। उसके बाद में हाउ इज़ इट डन, ये कैसे होता है। The program counter PC register store the address of next instruction. Next instruction का रजिस्टर प्रोग्राम काउंटर स्टोर करता है और इसे कंट्रोल यूनिट द्वारा किया जाता है। कंट्रोल यूनिट सारे इंस्ट्रक्शन बताता है प्रोग्राम काउंटर को कि ये इंस्ट्रक्शन इसके बाद होगा, ये इसके बाद, ये इसके बाद, मतलब उसको कंट्रोल करता है कि ये इसके बाद होना, ये इसके बाद में, इसका समय ये है, इसका समय ये है। तो प्रोग्राम काउंटर उन इंस्ट्रक्शन के ट्रैक रिकॉर्ड को स्टोर कर लेता है कि हाँ इसके बाद अब ये करवाएंगे, फिर ये करवाएंगे, फिर ये करवाएंगे, तो ऐसे होता है। मतलब ये काम किसका है, कंट्रोल यूनिट का काम है। कंट्रोल यूनिट इनसे करवाता है, प्रोग्राम काउंटर उसके ट्रैक रिकॉर्ड को स्टोर करता है। आप इधर इस Instruction Cycle को भी देखते चलिए, क्योंकि इसको देखते जाएंगे और इधर पढ़ते जाएंगे। लिखा है सबसे पहले calculate the address of next instruction, यही पहले वाला टॉपिक जो अभी बताया, ये सबसे पहले यहाँ से Start होता है और उसके बाद में फेच इंस्ट्रक्शन होता है। एम ए आर रजिस्टर यानी मेमोरी एड्रेस रजिस्टर द्वारा उस इंस्ट्रक्शन को फेच किया जाता है और फिर इंस्ट्रक्शन को डिकोड किया जाता है जो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में होता है। लेकिन उससे पहले मेमोरी बफर रजिस्टर में मेमोरी एड्रेस रजिस्टर के फेच करने के बाद वो वैल्यू लाई जाती हैं। उसके बाद में फिर मेमोरी बफर रजिस्टर उन सबको इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में देता है जो डिकोड करता है वैल्यूज़ को कि अब इन इंस्ट्रक्शन को क्या करना है। यही दूसरे नंबर पर बताया हुआ है। अब क्या करना है, get the instruction in CPU register, instruction को सीपीयू रजिस्टर में लाया जाए। तो ये स्टेप करने के लिए कैसे होता है, the memory is accessed and desired instruction in brought to instruction register in CPU.
सीपीयू में जो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर है उसमें इन वैल्यूज़ को लाता है। ये इन Registers के द्वारा किया जाता है, जो प्रोग्राम काउंटर ट्रैक रिकॉर्ड को बताता रहता है कि इसके बाद ये करना है। और तीसरे नंबर वाला, अब डिकोड द इंस्ट्रक्शन, ये इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में होता है, जो तीसरे नंबर वाला बताया है अभी इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में क्या होता है, डिकोड होता है। The control unit issues necessary control signals, ये कंट्रोल यूनिट के द्वारा होता है। डिकोड करने का कार्य कंट्रोल यूनिट द्वारा इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में होता है। उसके बाद चौथे नंबर पर है evaluate the operand address. Operands का एड्रेस अब जानना है कि कौन कहाँ पर हैं। जो इंस्ट्रक्शन आए हैं अब उनमें जो ऑपरेंड्स हैं उनका एड्रेस जानना है कि कौन कहाँ पर है। अब उनके एड्रेस से उन डाटा को फेच करके एक्यूमुलेटर रजिस्टर में लाना है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, evaluate the addressing based on the addressing mode specified. अब उसमें डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कैसे जाना है, सीपीयू को उस एड्रेस तक कैसे पहुंचना है, वो सारी चीज़ें अभी मैं बता चुका हूँ कि कैसे पहुँचेंगे, कैसे क्या होगा, कैसे वहाँ से डाटा को लाया जाता है, उस चीज़ के बारे में अभी बता चुका हूँ। और ये कौन करता है, CPU under the control unit, control unit के द्वारा करता है। मैंने बताया ही कि सारे कंट्रोल कार्य, कंट्रोल करने का सारा सिस्टम कंट्रोल यूनिट ही करता है, सारे Registers को कंट्रोल सिग्नल्स भेजता है। अब उसके बाद पांचवें स्टेप पर है फेच द ऑपरेंड. अभी तक तो इंस्ट्रक्शन को ढूंढा था, अब ऑपरेंड्स को ढूंढेंगे। माना ऑपरेंड मिल गया, अब अगर और भी ऑपरेंड हैं तो उनको अब ढूंढा जाएगा, और अगर नहीं है तो परफॉर्म कैलकुलेशन, ये नेक्स्ट स्टेप जो A L U C U के द्वारा होता है। ये छठे नंबर वाला instruction, the A L U does evaluation of arithmetic और लॉजिक इंस्ट्रक्शन और ट्रांसफर द डक और the transfer of control operations. Control signals के द्वारा A L U arithmetic logic operation वहाँ पर करता है, उसके बाद में फिर उनका रिजल्ट्स देता है। और लास्ट स्टेप क्या है, store the result in memory. Memory में रिजल्ट्स को Store करना है। The value is return to desired memory location. Memory location में, इच्छित मेमोरी लोकेशन में उस वैल्यू को Store करने पर। और ये कौन करता है, मेमोरी राइट ऑपरेशन के द्वारा होता है। और ये लास्ट स्टेप पर है, इस प्रोग्राम एग्जीक्यूशन कंप्लीट। अगर प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन कंप्लीट हुआ फिर लोड अनदर प्रोग्राम, फिर दूसरे प्रोग्राम पर जाओ, और अगर नहीं कंप्लीट हुआ तो फिर दूसरे स्टेप पर जाओ। Calculate the address of next instruction, जो ऐड बी है, इस बुक में ऐड बी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है, उसको भी एग्जीक्यूट करना है ऐसे ही। और ये सारे पॉइंट्स आप इसके बाद में पढ़ लेना और आपका ये Instruction Cycle कंप्लीट हो गया। अब Interrupts के बारे में जानते हैं। The term interrupts is an exceptional event that causes CPU to temporarily transfer its control from, from currently executing program to a different program which provides service to the exceptional event. Interrupt देखा जाए तो यह एक एक्सेप्शनल घटना है जिसके कारण सीपीयू अस्थायी रूप से अपने नियंत्रण को वर्तमान में निष्पादित प्रोग्राम यानी जो वर्तमान में एग्जीक्यूट हो रहा होगा प्रोग्राम, उस प्रोग्राम से एक अलग प्रोग्राम में स्थानांतरित करता है, जो एक्सेप्शनल घटना के लिए सेवाएं प्रदान करता है, यानी Interrupts के लिए सेवाएं प्रदान करता है, और जो प्रोग्राम उस समय एग्जीक्यूट हो रहा होगा उसको कुछ समय के लिए रोक देता है। Interrupts का कार्य करने के बाद में उस प्रोग्राम को दोबारा चालू कर देता है। लेकिन जो Interrupts आए हैं, यानी जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट होने के लिए अलग से आए हैं, अगर वह ज़रूरी है तो उनको सबसे पहले करेगा, उसके बाद में जो उसका प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा होगा उसको फिर एग्जीक्यूट करना Start करेगा। इसका उदाहरण एक लेते हैं, जैसे अगर आप कोई किताब पढ़ रहे हैं तो उसमें आपको कोई वर्ड समझ में नहीं आया, ठीक है, और उस वर्ड के बारे में उस किताब में भी नहीं लिखा है, और सबके बारे में लिखा है लेकिन उस वर्ड के बारे में नहीं लिखा है, और आप किताब को पढ़ना चाह रहे हैं, किताब को लगातार पढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि यह वर्ड मुझे समझना ज़रूरी है तो आप उस वर्ड के बारे में सबसे पहले समझने के लिए काम करेंगे। तो आप सबसे पहले उस वर्ड को समझने के लिए स्टडी करेंगे, उसके बाद में फिर जो आप स्टडी कर रहे होंगे उसको फिर वहीं से स्टडी करना Start करेंगे। ये काम होता है Interrupts का, यानी ये जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहे होते हैं उनको कुछ समय के लिए रोक देता है और Interrupts के प्रोग्राम एग्जीक्यूट होने के बाद में फिर वापस उसी एग्जीक्यूशन को Start करता है। अब इसके प्रकार देख लेते हैं कि कब कब Interrupts आ सकते हैं। एक तरफ इंटरप्ट की कंडीशन लिखी है और एक तरफ अकरेंस ऑफ इवेंट, यानी इंटरप्ट कैसे हो सकता है इसके बारे में। Interrupt are generated by executing program itself, also called traps. Computer के द्वारा खुद ही अगर एक तरफ प्रोग्राम एग्जीक्यूट हो रहा है, अगर उसे दूसरा प्रोग्राम एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत पड़ी तो अगर वो खुद ही Interrupts पैदा करता है। पहली कंडीशन है Interrupts यानी व्यवधान अगर कंप्यूटर के द्वारा खुद पैदा किए जाते हैं, इस कंडीशन को ट्रैप्स भी बोलते हैं। ये कब हो सकते हैं? किसी नंबर को जब जीरो से भाग किया जाए, the number exceeds the maximum allowed, अगर मैक्सिमम लिमिट से ज़्यादा नंबर हो चुके हैं। Attempt of executing an illegal privilege, attempt of executing an illegal privileged instruction, instruction के इलीगल अटैम्प्ट पर हो सकता है। Trying to reference memory location other than allowed for that program, स्मृति स्थान को संदर्भित करने का प्रयास करना, यानी स्टोरेज को संदर्भित करना, उस प्रोग्राम के अलावा मेमोरी लोकेशन में कोई अन्य प्रोग्राम ढूंढना। दूसरी कंडीशन है interrupt generated by clock in the processor. इसमें है generally used on expiry of time allocated for a program in multi programming operating systems. अगर प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन का टाइम ओवर हो चुका है फिर भी उसके लिए प्रोग्रामिंग की जा रही है तो उस चीज़ के कारण व्यवधान उत्पन्न होगा, यानी इंटरप्ट आएगा। Interrupt generated by I O devices and their interfaces, input output devices के द्वारा इंटरप्ट जनरेट करना।
Request of starting an input output operation. कोई भी इनपुट आउटपुट, जैसे कीबोर्ड से अगर हम कुछ लिख रहे हैं,
जैसे पाँच प्लस दो लिखा और ये इंस्ट्रक्शन अब सीपीयू में जाएंगे। यही इंस्ट्रक्शन इंटरप्ट हैं जब कोई दूसरा प्रोग्राम चल रहा हो।
Normal completion of input output operation, कोई भी इनपुट आउटपुट डिवाइस का नॉर्मल कार्य कंप्लीट करना, जैसे अभी बताया। Occurrence of an error in input output operations, अगर इनपुट आउटपुट डिवाइसेस में कोई एरर आ जाती है तो भी इंटरप्ट आ जाते हैं। इंटरप्ट ऑन हार्डवेयर फेलियर, अगर पावर बंद हो जाता है तब भी इंटरप्ट आ जाता है। मेमोरी पैरिटी एरर, मेमोरी अगर फुल हो जाती है तब भी इंटरप्ट आ जाता है। तो ऐसे बहुत सारे इंटरप्ट हैं, कुछ यूज़फुल हैं कुछ अनयूज़फुल हैं। इसके यूज़फुलनेस यानी एडवांसेस, जैसे this is so fact that almost all the external devices are slower than the processor, therefore in a typical system a processor has to continually test whether an input value has arrived or a printout has been completed, in turn wasting a lot of time. यह इस तथ्य के लिए है कि लगभग सभी बाहरी उपकरण प्रोसेसर की तुलना में धीमे होते हैं, इसीलिए एक विशिष्ट प्रणाली में एक प्रोसेसर को लगातार परीक्षण करना पड़ता है, यानी लगातार प्रोसेस करना पड़ता है। प्रोसेसर की स्पीड बहुत फास्ट होती है, लेकिन इनपुट आउटपुट डिवाइसेस की स्पीड उतनी फास्ट नहीं होती है। प्रोसेसर बहुत सारे इंस्ट्रक्शन एक ही बार में कर सकता है, लेकिन इनपुट आउटपुट डिवाइसेस की स्पीड इतनी फास्ट नहीं है, तो वो इनपुट आउटपुट डिवाइस को भी हैंडल कर लेता है उसी समय, और उसी समय और दूसरे प्रोसेस भी कर लेता है, इसलिए हमारा टाइम बच जाता है। ये सब आप पढ़ लेना। लेकिन सीपीयू को ये पता कैसे चलेगा कि इंटरप्ट आए हैं या फिर इंटरप्ट सिग्नल कहीं से उत्पन्न हुए हैं, जैसे माउस से, कीबोर्ड से, इन बाहरी उपकरणों से, जिससे वो इन प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट करे। यानी जब हम माउस का पॉइंटर हिलाएं तो उसका प्रोसेस होके वो मॉनिटर पर पॉइंटर को दिखाए, ये भी इंटरप्ट है। तो ऐसे इंटरप्ट को पहचानेगा कैसे? ये Registers के द्वारा होता है। Registers तो अभी बताए थे बहुत सारे Registers, वैसे ही ये भी Registers के द्वारा ही होता है। जैसे मेमोरी एड्रेस रजिस्टर है तो वो एड्रेस पहचानता है कि मेमोरी में क्या कहाँ है, वैसे ही ये डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन का एड्रेस पहचानते हैं, जो सीपीयू को बताते हैं कि ये इंटरप्ट हुआ है और इसका प्रोसेस पहले करना है। First the condition is to be checked as to why the interrupt has occurred. सबसे पहले तो ये कंडीशन चेक होगी कि इंटरप्ट क्यों हुआ है। That includes not only the device but also why that device has read the interrupt. जो इस बात तक सीमित नहीं है कि किस डिवाइस ने इंटरप्ट सिग्नल को भेजा है, बल्कि इससे भी मतलब है कि वह क्यों भेजा है। Once the interrupt condition is determined the necessary program called ISR Interrupt service routines must be included such that the CPU can resume further operations. एक बार इंटरप्ट की कंडीशन पहचानने के बाद नेसेसरी प्रोग्राम, जो आवश्यक प्रोग्राम होता है कॉल्ड आईएसआर यानी इंटरप्ट सर्विस रूटीन को एग्जीक्यूट किया जाता है such that the program CPU can resume. उस समय जो ऑपरेशंस हो रहे होते हैं उन सबको सीपीयू बंद कर देता है, उन सब प्रोग्राम को सीपीयू कुछ देर के लिए रोक देता है। इसका एग्जाम्पल भी आप नीचे देख सकते हैं, ये लिखा है, और ये सब पीडीएफ में भी देख लेना। अब इंटरप्ट को एग्जीक्यूट करने का प्रोसेस क्या है उसको देख लेते हैं। The CPU must find out the source of interrupt. सबसे पहले सीपीयू फाइंड आउट करता है इंटरप्ट का source, as this will determine, जिससे वह पहचान पाए कि कौन सा इंटरप्ट सर्विस रूटीन एग्जीक्यूट होना है। उसके बाद the CPU then acquires the address of the interrupt service routine which are stored in the memory in general. सामान्यतया सीपीयू इंटरप्ट सर्विस रूटीन का पता प्राप्त कर लेता है जो मेमोरी में सामान्य रूप से संग्रहित होते हैं। What happens to the program the CPU was executing before the interrupt? इस क्वेश्चन का आंसर है प्रोग्राम को कुछ समय के लिए रोक दिया जाएगा जब तक इंटरप्ट का एग्जीक्यूशन खत्म नहीं हो जाता है। उसके बाद में फिर से प्रोग्राम को उसी अवस्था से Start किया जाएगा जो पहले भी बताया गया। थोड़ा रोक कर ये भी पढ़ लो इसके आगे का। Finally the CPU execute the interrupt service routine till the completion of the routine. Interrupt का एग्जीक्यूशन अंततः सीपीयू कर लेता है। उसके बाद में a return statement mark the end of this routine. जो रिटर्न स्टेटमेंट होती है वो इस ओर इशारा करती है कि इंटरप्ट्स का एग्जीक्यूशन पूरा हो चुका है। Finally the CPU executes the interrupt service routine till the completion of the routine. सबसे पहले सीपीयू एक कार्य करता है जो इंटरप्ट्स को पहचानने के लिए होता है कि किस डिवाइस, इनपुट, आउटपुट, मेमोरी कहाँ पर इंटरप्ट्स हुआ है। तो इसके लिए सबसे पहले एक अपना रूटीन जारी करता है और जब वह रूटीन पूरा हो जाता है, a return statement marks the end of this routine. तो रिटर्न स्टेटमेंट आती है जो मार्क करती है इस रूटीन के एंड होने पर। After that the control is passed back to interrupted program. इसके बाद जो इंटरप्टेड प्रोग्राम है, यानी जो प्रोग्राम थोड़ी देर के लिए रोक दिया गया था इंटरप्ट्स आने के कारण, उसका एग्जीक्यूशन फिर से Start कर दिया जाता है। अब इस instruction cycle with interrupt cycle को देख लेते हैं। तो ये प्रोसेसिंग स्टेप है। सबसे पहले ऊपर से Store रिजल्ट तक का सारा Instruction Cycle का ही प्रोसेस दिया है जो अभी हमने बताया था, तो ये तो आप जानते ही हैं। तो अब यहाँ से क्या होता है, इंटरप्ट कैसे आता है इसमें। तो सबसे पहले कैलकुलेशन होने के बाद Store रिजल्ट की बारी आती है, जिसे बीच में कहीं इंटरप्ट आया तो इसमें चेक करता है कि क्या इंटरप्ट है, अगर है तो इंटरप्ट का प्रोसेस करना है, अगर प्रोग्राम कंप्लीट हुआ है तो फिर दूसरे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना है, और अगर प्रोग्राम नहीं कंप्लीट हुआ है, दूसरा इंस्ट्रक्शन अभी कंप्लीट होना है तो फिर से हो जाएगा प्रोसेसिंग स्टेप पर, calculate address of next instruction पे फिर से ये प्रोसेस होगा। और अगर इंटरप्ट आता है तो सबसे पहले इंटरप्ट का चेक करेगा कि इंटरप्ट आया कि नहीं। उसके बाद इंटरप्ट का प्रोसेस होने के बाद भी ये चेक करेगा कि क्या इंटरप्ट कंप्लीट हो चुका है। अगर हो चुका है तो तो ठीक, अगर नहीं हुआ है तो जैसे ये Instruction Cycle प्रोसेस होती है तो वैसे ही इंटरप्ट भी तो एक इंस्ट्रक्शन ही है ना, तो वो भी ऐसे ही प्रोसेस होंगे इस जगह पर जो इतना लिखा है, लेकिन ये प्रोसेस उतना ही है। अगर इंटरप्ट कंप्लीट हो चुका है तो प्रोग्राम पर वापस चला जाएगा। इसमें आप नीचे लिखा हुआ स्टेटमेंट पढ़ सकते हैं, if I S R is over start the interrupted program again. अगर I S R program यानी इंटरप्ट पूरा हो चुका है तो फिर जंप करना है कहाँ पर, जो प्रोग्राम पहले स्टॉप कर दिया था उस पर। और अगर वो भी प्रोग्राम पूरा हो चुका था तो if program is over then jump to other program, तो फिर दूसरा प्रोग्राम करने में लग जाओ। ये भी आप तीन चार पॉइंट पढ़ लेना इनके बारे में। अभी वीडियो स्टॉप कर लो और थोड़ी देर के लिए इसको फिर पढ़ लो।
अब कंप्यूटर जनरेशन्स के बारे में पढ़ते हैं, यानी Computers : Then and Now, मतलब पहले के कंप्यूटर और अब के कंप्यूटर में क्या फ़र्क है, इसको अब देखते हैं। और इनमें जो भी कंपोनेंट्स यूज़ हुए हैं उनके बारे में विस्तार पूर्वक इस टॉपिक में पढ़ेंगे। सबसे पहले शुरुआती समय देखते हैं कि शुरुआती समय में कैसे क्या हुआ था, कि कंप्यूटर कैसे बना और उसका विकास कैसे हुआ। Charles Babbage, the grandfather of the modern computer, had design two computers. Charles Babbage जो मॉडर्न कंप्यूटर के जन्मदाता थे, उन्होंने दो कंप्यूटर डिजाइन किए, एक डिफरेंस इंजन, एक analytical engine. The difference engine was based on the mathematical principle of finite differences and was used to solve calculation on large numbers using a formula. यह परिमित अंतर के गणितीय सिद्धांत पर आधारित था, परिमित यानी फाइनाइट, और इसका उपयोग बड़ी संख्या में गणनाओं को हल करने के लिए किया जाता था। दूसरा analytical engine, it was a general purpose computing device which could be used for performing any mathematical operation automatically. यह एक सामान्य प्रयोजन कंप्यूटिंग उपकरण था जिसका उपयोग किसी भी गणितीय ऑपरेशन को स्वचालित रूप से करने के लिए किया जाता था। अब हार्वर्ड मार्क वन के बारे में देखते हैं। Harvard University jointly sponsored by IBM and the department of UN Navy. Howard Aiken of Harvard University developed a system called Mark one in 1944। Mark first was a decimal machine. Harvard विश्वविद्यालय आईबीएम और संयुक्त राष्ट्र नौसेना विभाग द्वारा संयुक्त रूप से प्रायोजित हार्वर्ड विश्वविद्यालय के हार्वर्ड एकेन ने 1944 में मार्क आई नामक एक प्रणाली विकसित की। मार्क आई एक दशमलव मशीन थी, यानी कंप्यूटर जो दशमलव अंकों का गुणा भाग या फिर जोड़ घटाव कुछ भी कर सकता था। अब फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर के बारे में पढ़ते हैं। The origin of the first truly general purpose computer was also design to meet the requirement of world war second. पहले सही मायने में सामान्य उद्देश्य वाले कंप्यूटर की उत्पत्ति भी दूसरे विश्व युद्ध की आवश्यकता को पूरा करने के लिए डिजाइन की गई थी, यानी दूसरे विश्व युद्ध के लिए कंप्यूटर को तैयार किया गया था। द इनेक, जिसका full form the electronic numerical integer and calculator है, was design in 1945 at the University of Pennsylvania to calculate figures of thousands of gunnery tables required by the US Army for accuracy in artillery fire. ENIAC को 1945 में पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय में हजारों के आंकड़ों की गणना करने के लिए डिजाइन किया गया था। It could perform 5000 additions और 500 मल्टीप्लिकेशन पर मिनट। यह 5000 जोड़ और 5000 गुणे हर मिनट में कर सकता था। It was however a monstrous installation. It used thousand of vacuum tubes, 18,000, weighted 30 tons, occupied a number of rooms, indeed needed a great amount of electricity and emitted excessive heat. यह एक राक्षस के जैसा विशालकाय कंप्यूटर था जिसमें 18,000 वैक्यूम ट्यूब्स लगे थे और जिसका वजन 30 टन्स था। यह बहुत ही ज़्यादा बिजली का इस्तेमाल करता था और बहुत ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करता था, यानी ऊष्मा उत्सर्जन करता था, और पूरा एक कमरे में इसको सेट करना पड़ता था। इसके मेन फीचर्स आप पढ़ लेना, जिसमें एक दो पॉइंट मैं बता देता हूँ कि इसमें क्या था। इसमें वैक्यूम ट्यूब्स की विशेषता थी और यह डेसिमल नंबर में जोड़ घटाव पर बेस्ड था, ना कि बाइनरी नंबर में। अब इस समय में जो ट्रेंड चल रहा था कि क्या क्या बन रहा है, क्या क्या है, क्या क्या इन कंप्यूटर में था, क्या क्या था, तो वैसे सारी चीज़ें अब ये नीचे लिखी हुई हैं, इनको आप चाहे तो पढ़ लेना। अब सेकंड जनरेशन कंप्यूटर्स के बारे में पढ़ते हैं। चाहे इन ट्रेंड्स को पढ़ने के लिए आप थोड़ी देर के लिए वीडियो पॉज कर लो और अभी पढ़ लो, या फिर पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में वैसे भी डाल दूंगा, तो आप वहां से पढ़ लेना। अब सेकंड जनरेशन कंप्यूटर्स के बारे में पढ़ते हैं। A two state device called a transistor was made from silicon. Transistor silicon से बना होता था और यह सेकंड जनरेशन में प्रयोग होने लगा। वैक्यूम ट्यूब बहुत बड़े बड़े होते थे, उनको हटा करके अब ट्रांजिस्टर का उपयोग होने लगा सेकंड जनरेशन में। Transistor was cheaper, smaller, dissipated less heat than vacuum tubes, but could be utilize in a similar way to vacuum tubes. Transistor vacuum tubes की तुलना में सस्ता, छोटा और कम ऊष्मा वाला था, लेकिन इसका उपयोग वैक्यूम ट्यूबों के समान ही किया जाता था। A transistor is called a solid state device as it is not created from wires or metal glass capsules and vacuum tube which was used in vacuum tubes. एक ट्रांजिस्टर को सॉलिड स्टेट डिवाइस कहा जाता था क्योंकि यह तारों, मेटल ग्लास कैप्सूल और वैक्यूम ट्यूब से नहीं बनाया जाता था, जिनका उपयोग वैक्यूम ट्यूब्स में होता था। The transistors were invented in 1947 And launched the electronic revolution in 1950। 1947 में ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया गया था और 1950 में इलेक्ट्रॉनिक क्रांति का शुभारंभ किया गया। ट्रांजिस्टर 1947 से Start हुए थे और ये सेकंड जनरेशन कंप्यूटर में आए थे, ये याद रखना। और पहली पीढ़ी में क्या था? वैक्यूम ट्यूब्स, और सेकंड जनरेशन में transistors. The advancement in technology led to greater speed, large memory capacity and smaller size in various generations. अब ये ट्रांजिस्टर वैक्यूम ट्यूब से बहुत छोटा हो गया था और कम हीट प्रोड्यूस करता था और उससे कहीं गुना अधिक स्पीड का हो गया था, जिससे कंप्यूटर वैक्यूम ट्यूब्स की कंप्यूटर की तुलना में बहुत तेज़ हो गया था और मेमोरी कैपेसिटी भी इससे बढ़ गई थी। इसका एक example I B M seven zero zero series computer है। अब थर्ड जनरेशन कंप्यूटर्स के बारे में पढ़ते हैं। थर्ड जनरेशन कंप्यूटर में आईसी का आविष्कार हुआ। It made possible to make many component of CPU. CPU के पार्ट्स को बनाने में इनका इस्तेमाल हुआ। Since the size of this component is very small in silicon, दस हंड्रेड और even thousand of transistor could be fabricated on a single wafer of silicon. चूँकि सिलिकॉन में इन घटकों का आकार बहुत छोटा है, इस प्रकार सैकड़ों या हजारों ट्रांजिस्टर भी सिलिकॉन के एक वेफर में भी निर्मित हो सकते हैं और ये मेटलाइजेशन प्रोसेस के द्वारा कनेक्टेड होते हैं। आप इस चित्र में silicon wafer, chip and gates को देख सकते हैं कि वह कैसे कैसे अंदर इसके जुड़े हैं। नैंड और एंड गेट के द्वारा ये सब जुड़े हैं और ये पिंस के द्वारा ये तार बाहर निकले हुए हैं और इसमें बहुत सारे इसी तरह छोटे-छोटे कंपोनेंट्स इसके अंदर आईसी चिप के अंदर जुड़े होते हैं। बहुत सारे ट्रांजिस्टर, रजिस्टर और बहुत तरह के उपकरण। अब इंटीग्रेशन लेवल्स के बारे में पढ़ते हैं। इसमें इंटीग्रेशन लेवल में तीन लेवल दिखाए गए हैं, एक एसएसआई, एक है वीएलएसआई और एक है यूएलएसआई। एसएसआई मतलब स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन, वीएलएसआई मतलब वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन और यूएलएसआई यानी अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। इनके नाम से ही स्पष्ट है कि किसमें कितने ज़्यादा कंपोनेंट्स आ सकते हैं। जैसे सबसे नीचे देखिए यूएलएसआई में 100 और ये 30 और ये 30, इनको आप देखेंगे तो इतने सारे कंपोनेंट्स एक सिंगल चिप यूएलएसआई सर्किट में आ जाते हैं। इसमें आप देख सकते हैं वीएलएसआई सर्किट में 10 लाख गेट्स तक एक सिंगल चिप पर आ जाते हैं। और ऐसे ही एसएसआई में थोड़ा कम आते हैं क्योंकि ये स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन है। उसके बाद में फिर वीएलएसआई में 10 लाख तक आ जाते हैं और फिर अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन इसमें तो करोड़ों में आते हैं, करोड़ों और अरबों तक पहुंच जाते हैं। इतने ज़्यादा कंपोनेंट्स एक सिंगल चिप पर आ जाते हैं। यही है इंटीग्रेशन लेवल्स, यानी कितना आ सकते हैं उसमें कंपोनेंट्स। वैसे थर्ड जनरेशन में प्रोसेसर का आविष्कार तो नहीं हुआ, लेकिन फोर्थ जनरेशन में प्रोसेसर आ गया था, मतलब माइक्रो प्रोसेसर। आईसी सर्किट्स और बहुत सारे उपकरणों का इस्तेमाल करके उसे और भी एडवांस बना दिया गया, जो फोर्थ जनरेशन की विशेषता बताता है। इनको फुल पढ़ना हो तो आप वीडियो पॉज के पढ़ लीजिए, नहीं तो इनके टॉपिक के बारे में बता देते हैं। जैसे रिलायबिलिटी के आधार पर ये सेकंड जनरेशन से और रिलायबल थे और लो कॉस्ट में थे और ग्रेटर ऑपरेशनल स्पीड थी, यानी इनकी स्पीड जो थी वो सेकेंड जनरेशन और फर्स्ट जनरेशन से बहुत अधिक थी। Smaller computer provide better portability, यानी एक छोटा सा कंप्यूटर बड़े बड़े कंप्यूटर से भी अधिक फास्ट था और अधिक फास्ट था। Reduction in power and cooling requirement, यानी पावर और कूलिंग रिक्वायरमेंट भी कम हो गई। यानी पहले तो एसी रूम में पूरा कंप्यूटर रखा जाता था, लेकिन अब सिर्फ कूलिंग के लिए एक फ़ैन ही लगा दीजिए वही काफ़ी हो गया था। इतना ज़्यादा अब कूलिंग रिक्वायरमेंट कम हो गई थी। पहले कितना ज़्यादा हीट प्रोड्यूस करता था कंप्यूटर, मतलब फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन में, उसके बाद में थर्ड जनरेशन में ये सब बिल्कुल कम हो गया। थर्ड जनरेशन कंप्यूटर में एस एस आई सर्किट का इस्तेमाल हुआ है, यानी स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन। उसके बाद में V L S I fourth generation में आया है। और थर्ड जनरेशन में फैमिली कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ है, जैसे I B M system 360 family have model 30, 40, 50, 65 and 75, ये सब इनके मॉडल बन गए। यानी इनमें थोड़ा थोड़ा इम्प्रूवमेंट करके और इनके मॉडल बना करके बेचने लगे। यानी इनकी ये फैमिली हो गई कि इस फैमिली के ये कंप्यूटर हो गए। और इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी इन सिलेक्शन मॉडल में आई, यानी आप कोई भी मॉडल सिलेक्ट कर सकते थे। अब ये जो फैमिली होते थे कंप्यूटर की, इनके बारे में देखते हैं। इनका लो फैमिली मेम्बर से हाई फैमिली मेम्बर यानी हाई लेवल कंप्यूटर तक का क्या प्रोसेस था। सबसे पहले है इंस्ट्रक्शन सेट। अब इंस्ट्रक्शन सेट के बारे में देखते हैं कि low to high instruction set में क्या प्रभाव पड़ता था। ये सिमिलर ही रहते थे, मतलब लो में भी वही इंस्ट्रक्शन और हाई में भी।
लेकिन इसमें ये बात थी कि कंप्यूटर की फैमिली मेम्बर में अगर हाई लेवल वाले कंप्यूटर को कोई भी इंस्ट्रक्शन दिया जाता था तो वो हाई लेवल वाले कंप्यूटर में तो एग्जीक्यूट हो जाता था, लेकिन लो लेवल वाले कंप्यूटर में एग्जीक्यूट नहीं होता था।
और लो लेवल में जो लिखे जाते थे वो हाई लेवल वाले में एग्जीक्यूट हो जाएंगे। अब ऑपरेटिंग सिस्टम के आधार पर देखते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम में हाई लेवल वाले में थोड़े फीचर्स एडवांस हो गए। तीसरा नंबर है स्पीड ऑफ इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूशन, ये थोड़ा बढ़ गई। Number of input output ports, ये भी बढ़ गए। मेमोरी साइज ये भी बढ़ गई। कॉस्ट ये भी बढ़ गई। ये सब अब नीचे का आप खुद से ही पढ़ लेना, क्योंकि अब इन सब चीज़ों को बताते रह जाएंगे तो फिर वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और ये खुद से पढ़ने की लाइनें हैं, ना कि इनको समझाना है। अब लेटर जनरेशन के बारे में पढ़ते हैं, यानी फोर्थ और फिफ्थ। इसमें फोर्थ जनरेशन के बारे में अभी तो पहले ही बता चुके हैं। वैसे वी एल एस आई पर बेस्ड था, यानी वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन वाले सर्किट्स पर बेस्ड था। यानी बहुत सारे जो थर्ड जनरेशन में आई सी बनते थे, थर्ड जनरेशन में सिर्फ जो आई सी होते थे उनको भी अब इतना छोटा कर दिया गया था कि वो अब एक चिप पर ही सारे आ जाते थे। अब वो वी एल एस आई system पर बेस्ड हो गए थे, यानी वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, यानी अब उसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स आ सकते थे। और इसमें पैरेलल कंप्यूटर आर्किटेक्चर भी आया, यानी पैरेलल कंप्यूटिंग। इसके बारे में आप आगे पढ़ेंगे, अभी तो थोड़ा बता दिया कि इसमें क्या-क्या आया। इस जनरेशन के कुछ उदाहरण V A X nine triple zero, C R A Y X M P और I B M three zero nine zero, ये कुछ उदाहरण हैं। और अब फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर यानी अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, इसमें अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन यानी करोड़ों अरबों कंपोनेंट्स एक ही सिंगल चिप पर अब बनने लगे हैं। These computers mainly emphasis on massively parallel processing. अब ज़्यादातर ये पैरेलल प्रोसेसिंग पर ही आते हैं। This computer use high density packaging and optical technologies. जैसा कि पहले ही बोला कि अब इनमें बहुत सारे कंपोनेंट्स एक ही सिंगल चिप पर आते हैं, मतलब हाई पैकेजिंग। अब सेमीकंडक्टर मेमोरीज देख लेते हैं और माइक्रो प्रोसेसर देखेंगे जो फोर्थ जनरेशन से बनना स्टार्ट हो गए थे। Semiconductor memories, initially the IC technology was used for constructing processor. प्रारंभ में प्रोसेसर के इस्तेमाल के लिए आईसी तकनीक का उपयोग किया गया था, लेकिन बाद में but soon it was realize that the same technology can be used for construction of memory. The first memory was constructed in 1970 and could hold 256 bits. इसका मतलब है कि आईसी टेक्नोलॉजी का उपयोग करके सेमीकंडक्टर मेमोरीज का इस्तेमाल किया गया। इसका मतलब है कि आईसी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके ही सेमीकंडक्टर मेमोरीज को बनाया गया, जो 256 बिट्स तक स्टोर कर सकती थी, जो 1970 में बनाई गई थी आईसी बेस्ड सिस्टम से। अब माइक्रो प्रोसेसर के बारे में पढ़ते हैं। Keeping pace with electronic as more and more components were fabricated on a single chip, fewer chips were needed to construct a single processor. Processor के बारे में तो आप जान ही गए होंगे कि इसमें कि इसमें बहुत सारे आईसी चिप्स का इस्तेमाल हुआ और बहुत अधिक मात्रा में बहुत सारे कंपोनेंट्स और आईसी चिप्स एक ही साथ में माइक्रो प्रोसेसर में लगे। माइक्रो प्रोसेसर के इस्तेमाल से कंप्यूटर और भी अधिक पावरफुल हो गया। अब ये चार्ट के बारे में पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या क्या है, ये सब कैसे क्या क्या लिखा है। सबसे पहले प्रोसेसर 4004 जो 1971 में आया था और जिसका मेमोरी साइज 640 बाइट्स था।
तार जैसी जो संरचना होती है यानी बस विड्थ, इसकी चार बाइट थी।
और ये स्पेसिफिक एप्लीकेशन के प्रोसेस को करता था।
इसके बाद में फिर 8080 प्रोसेसर 8 बस विड्थ में आया।
जो 1974 में आया था और इसका मेमोरी साइज 64 के बी था। उसके बाद में ऐसे ही सारे प्रोसेसर आए, तो आप इनके बारे में पढ़ लेना, ये पूरा चार्ट पढ़ लेना, वीडियो पॉज कर लो या फिर पीडीएफ में इसको पढ़ लेना। Hyper threading, hyper threading allows two threads A and B to execute at the same time. ये एक समय में दो इंस्ट्रक्शन को प्रोसेस करता है,
क्योंकि सीपीयू में कभी-कभी इंस्ट्रक्शन डुप्लीकेट होते हैं तो उनका प्रोसेस एक साथ करता है।
इसीलिए एग्जैक्ट टाइम पर दो इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो जाते हैं। अब ये फैमिली प्रोसेसर है कि मतलब एक कंप्यूटर जो बना उसके फैमिली के मेंबर्स
जो कंप्यूटर होते थे उनके प्रोसेसर हैं। सबसे लो फैमिली मेम्बर में 601 प्रोसेसर लगा, जिसका ये स्पेसिफिकेशन ऊपर वाला, उसके बाद में दूसरा, फिर तीसरा सबसे हाई लेवल का प्रोसेसर जो था जी सिक्स, वो सबसे लास्ट फैमिली मेम्बर का था, यानी हाई लेवल वाले का। इसके बारे में भी आप इनकी जानकारी ले सकते हैं। और वी एल एस आई सर्किट के बारे में तो आप जानते ही हैं कि ये वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन है, यानी एक ही चिप पर 5 से 10 लाख कंपोनेंट्स तक आ सकते हैं। अब क्लासिफिकेशन देख लेते हैं कि कौन-कौन से कंप्यूटर हो सकते हैं। Micro controllers, micro computers, engineering work stations, mini computers, main frames, super computers, network computers, ये इतने कंप्यूटर्स इसमें दिखाए गए हैं। अब पढ़ते हैं माइक्रो कंट्रोलर्स के बारे में। These are specified device controlling computers that contains all the functions of computers on a single chip. ये कंप्यूटर को कंट्रोल करने वाले विशेष उपकरण हैं जिसमें एक ही चिप पर कंप्यूटर के सभी कार्य होते हैं। The chip includes provision for processing, data input and output display. Chip में प्रोसेसिंग, डेटा इनपुट और आउटपुट डिस्प्ले का प्रावधान शामिल है। ये घरेलू उपकरण और बाहरी उपकरणों जैसे कार, रेडियो, वॉशिंग मशीन, इन सब में लगे होते हैं। ये माइक्रो कंट्रोलर चिप होती है, जैसे माइक्रो प्रोसेसर होते हैं वैसे ही एक माइक्रो कंट्रोलर चिप होती है जिसमें रैम, रोम और बहुत तरह के अन्य उपकरण बाहर से नहीं लगाने पड़ते हैं, उसके अंदर ही फिक्स होते हैं। वो भी बहुत कम साइज में होते हैं। जैसे लैपटॉप में चार जी बी, छः जी बी रैम एक्स्ट्रा अलग से लगाई जाती है, लेकिन ऐसा इसमें नहीं होता है। एक उदाहरण लेते हैं, जैसे वॉशिंग मशीन। वॉशिंग मशीन में माइक्रो प्रोसेसर का काम नहीं है, उसमें सिर्फ माइक्रो कंट्रोलर का काम है, जो उसके बाहर एक दो बटन प्रोवाइड करे जिससे आप उसे चालू बंद कर सकें, और ऐसे ही एक दो कार्य करने के लिए होता है। और इसीलिए उसमें बहुत कम स्टोरेज की आवश्यकता पड़ती है, इसलिए उसकी रैम, रोम और सारी चीज़ें उसमें ही फिक्स होती हैं। ये ज़्यादा से ज़्यादा एक एम बी, दो एम बी, इससे ज़्यादा रैम रोम नहीं होती है। और ये एक सिंगल चिप होती है माइक्रो प्रोसेसर की तरह, बस इसमें कुछ उपकरण माइक्रो प्रोसेसर में जो बाहर लगे होते हैं वो माइक्रो कंट्रोलर चिप के अंदर ही लगे होते हैं, वो भी बहुत कम स्टोरेज क्षमता और बहुत कम आकार में लगे होते हैं। अब पढ़ते हैं माइक्रो कंप्यूटर्स के बारे में। A micro computer C P U is a micro processor. इसमें माइक्रो प्रोसेसर का इस्तेमाल होता है। They are typically used as single user computing, और ये सिंगल यूज़र के लिए बनाए जाते हैं। Although present day micro computers are very powerful, वर्तमान समय में माइक्रो कंप्यूटर बहुत पावरफुल हैं। They support highly interactive environment specially like graphical user interface like Windows. मतलब कि ये हाईली इंटरेक्टिव एनवायरनमेंट जिसको आप आसानी से समझ सके, specially like graphical user interface, यानी ग्राफ के द्वारा, चित्रों के द्वारा जो इंटरफेस आता है उस जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम को आप देख पाते हैं उसमें। और इसका एक उदाहरण है विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो माइक्रो कंप्यूटर्स में इस्तेमाल होता है। The micro computer originated in late nineteen seventies. The first micro computer were built around eight bit micro processor chip. Micro computer की उत्पत्ति 1970 के दशक के अंत में हुई और पहला micro computer 8 bit micro processor chip का बना। इनमें 8 बिट, 16 बिट और ऐसे ही बहुत सारे पहले यूज़ होते थे। और सबसे पहले 8086 प्रोसेसर एंड
8088 प्रोसेसर आया था जो इंटेल कॉरपोरेशन का था और वो सबसे पहले माइक्रो कंप्यूटर्स में लगा था। माइक्रो कंप्यूटर के कुछ उदाहरण जैसे लैपटॉप, पीसी, नेटपैड और स्मार्टफोन इसके कुछ उदाहरण हैं। अब पढ़ते हैं वर्क स्टेशंस के बारे में। The work stations are use for engineering applications such as C A D, C A M और any other types of application that required a moderate computing power and relatively high quality graphic capabilities. Work stations micro computers की तरह ही दिखते हैं, लेकिन इनमें इतना अंतर होता है कि इनमें ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस इनका बहुत अच्छा होता है, रैम, रोम और इनका प्रोसेसर बहुत अच्छा होता है। ये आकार में माइक्रो कंप्यूटर्स के जितने ही होते हैं और उनकी तरह ही दिखते हैं, लेकिन ये उनसे ज़्यादा फास्ट होते हैं। इसमें आप देख सकते हैं large RAM, network support, graphical user interface और मास स्टोरेज डिवाइस, ये सब माइक्रो कंप्यूटर्स की तुलना में बहुत अधिक होता है। इसमें some special type of work stations come without a disk. कुछ स्पेशल टाइप के वर्क स्टेशंस डिस्क के बिना आते हैं, उन्हें डिस्कलेस टर्मिनल्स यानी वर्क स्टेशंस कहते हैं। Work stations are typically linked together to form a network. ये नेटवर्क के द्वारा एक दूसरे से जुड़े होते हैं और वर्क स्टेशन से 200 यूजर्स तक एक बार में प्रोसेसिंग कर सकते हैं। मतलब ये माइक्रो कंप्यूटर के आकार में तो होते हैं, लेकिन ये उनसे कहीं गुना पावरफुल होते हैं और वर्क स्टेशन से 200 यूजर तक एक बार में कनेक्ट हो सकते हैं और इंस्ट्रक्शन का प्रोसेस कर सकते हैं। मिनी कंप्यूटर शब्द की उत्पत्ति 1960 के दशक में हुई थी, जब यह महसूस किया गया था कि कई कंप्यूटिंग कार्यों के लिए महंगे समकालीन मेनफ्रेम कंप्यूटर की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन इसे छोटे से हल किया जा सकता है। तब मिनी कंप्यूटर को बनाया गया और ये मल्टी यूज़र इन्वायरमेंट को सपोर्ट करता है, यानी एक समय पर कई सारे यूज़र्स इसको चला सकते हैं। और इसका प्रभाव ये था कि ये प्रोसेसिंग स्पीड भी बहुत तेज़ थी और पावर भी कम लेते थे। इनके कुछ उदाहरण I B M A S four zero zero और डिजिटल वी ए एक्स के कुछ उदाहरण हैं। अब मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के बारे में पढ़ते हैं। Mainframe computers are generally 32 bit machines और हायर, यानी ये 32 बिट की मशीनें हैं। These are suited to big organisation to manage high volume applications. ये बड़ी बड़ी संस्थाओं में लगाए जाते हैं उच्चतर एप्लीकेशंस को मैनेज करने के लिए। ये कुछ मेन फ्रेम सीरीज़ लिखी हैं, जैसे D E C, I B M, H P और आई सी एल की ये कुछ सीरीज़ आती हैं मेन फ्रेम कंप्यूटर्स की। अब सुपर कंप्यूटर्स के बारे में पढ़ते हैं। ये मेन फ्रेम कंप्यूटर के थोड़ा सा ऊपरी लेवल के कंप्यूटर हैं और ये तो बेसिकली मल्टी यूज़र सिस्टम होगा ही, क्योंकि सुपर कंप्यूटर और मेन फ्रेम कंप्यूटर तो बहुत बड़ी बड़ी मशीनें होती हैं और इनको चलाने के लिए सिर्फ एक यूज़र थोड़ा ना होगा, इसको चलाने के लिए बहुत सारे यूज़र्स होते हैं और इसीलिए तो बनाया ही जाता है ना। मतलब इसका मल्टी यूज़र सिस्टम होता है जिससे मल्टी प्रोसेसिंग होती है, यानी बहुत सारे इंस्ट्रक्शन यानी बहुत सारे इंस्ट्रक्शन आसानी से प्रोसेस हो जाते हैं। और ये सबसे ज़्यादा हायर मेन फ्रेम कंप्यूटर्स की तरह ही होते हैं, उनकी भी हायर स्पीड होती है और इसकी भी हायर स्पीड होती है। मेन फ्रेम कंप्यूटर्स की स्पीड भी बहुत ज़्यादा होती है और इसकी भी बहुत ज़्यादा होती है। इनके कुछ उदाहरण हैं जैसे super computer C R A Y, I B M three zero nine zero with vector, N E C Fujitsu Param by C D E C are some of them. अभी परम सुपर कंप्यूटर के बारे में थोड़ा और पढ़ लेते हैं। सुपर कंप्यूटर जैसे बायोमेडिकल एप्लीकेशंस को चलाने के लिए और ऐसी ही बहुत सारी हायर एप्लीकेशंस को चलाने के लिए होते हैं और इनसे weather forecasting, computational fluids dynamics, remote sensing, image processing, biomedical application, ये सारे इनके कुछ मेन काम हैं। Param is a high performance scalable industry standard computer. It has evolved from the concept of distributed scalable computers supporting massively parallel processing in cluster of network of computers. मतलब इसका कहने का अर्थ है कि यह पैरेलल प्रोसेसिंग पर काम करता है, यानी एक समय पर बहुत सारे यूज़र्स इसको चला सकते हैं, यानी एक समय पर इसके नेटवर्क के द्वारा बहुत सारे यूज़र इसको यूज़ कर सकते हैं। परम का मुख्य लाभ इसकी मापनीयता है, यानी scalability. Param can be constructed to perform tera floating point operations per second. It is a cost effective computer. ये बहुत महंगा कंप्यूटर होता है और ये एक सेकंड में टेरा फ्लोटिंग पॉइंट्स तक ऑपरेशंस यानी कार्य कर सकता है। मतलब ये टेरा फ्लोटिंग पॉइंट इसकी परफॉर्मेंस है जो जो कंप्यूटर की परफॉर्मेंस नापने के लिए होता है और ये बहुत ही ज़्यादा है। अब पूरे चैप्टर की समरी देख लेते हैं। This completes our discussion on the introductory concept of computer architecture. ये यूनिट कंप्यूटर आर्किटेक्चर का Introduction पूरा कंप्लीट करता है। The Vonn Neumann architecture discussed in the unit is not the only architecture, but many new architecture have come up which you will find in further readings. मतलब कि कंप्यूटर के लिए वॉन न्यूमैन ने ही अपना एक आर्किटेक्चर नहीं दिया, Vonn Neumann Architecture, बल्कि कई आर्किटेक्चर हैं जिन्हें आप भविष्य में पढ़ोगे। इस यूनिट में आपको Interrupts के बारे में बताया गया है, classification, history of computer, although it is executing yet can be supplemented with additional reading. हालांकि ये सारी चीज़ें संपूर्ण हैं, लेकिन इसमें फिर भी कुछ एडिशनल रीडिंग भी दी हुई हैं। In fact, a course in an area of computer must be supplemented by further reading to keep your knowledge up to date as the computer world is changing with leaps and bounds. आपको खुद भी तो पढ़ना ही चाहिए, लेकिन आप उसके बारे में बता पाएँ ये भी आपको आना चाहिए। In addition to further readings, the student is advised to study several Indian journals on computers to enhance his knowledge. आगे पढ़ने के अलावा छात्र को अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए कंप्यूटर पर कई भारतीय पत्रिकाओं का अध्ययन करने की सलाह दी जाती है। मतलब कि कंप्यूटर के क्षेत्र में आपको नॉलेज गेन करने के लिए इससे भी ज़्यादा आपको पढ़ना चाहिए। सो स्टूडेंट्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में बता सकते हैं और अगर अच्छा लगे तो इसे अपने फ्रेंड्स में शेयर भी करें। अब मिलेंगे सेकंड वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।